ओके गाइस, आज मैं आप लोगों से थोड़ा बात करना चाहूँगी इस स्टोरी के विषय में। तो कुछ फ्यू मिनट्स लगेंगे। तो हम स्टोरी स्टार्ट करें उससे पहले तो सबको हेलो, और आप लोग सब कैसे हैं? और मैंने आप सबके कमेंट्स पढ़े हैं और किसी ने पूछा है कि जो मैंने लास्ट पार्ट अपलोड किया था वो एंडिंग है क्या? तो मैं आपको बता दूं कि वो एंडिंग नहीं है। ये जो आज मैं एपिसोड अपलोड कर रही हूँ ये हमारा इस स्टोरी का लास्ट एपिसोड है, क्योंकि इसके और चैप्टर्स अब नहीं आएंगे। यदि इन फ्यूचर मान लीजिए कभी इसके चैप्टर्स आते हैं तो मैं बाकायदा आपके लिए इसके चैप्टर्स अपलोड करूँगी, पर आज के बाद इसके और चैप्टर्स नहीं आएंगे। और मैं वापस रिपीट कर रही हूँ कि ऐसा नहीं है कि मैं ये स्टोरी कंप्लीट नहीं करना चाहती, लेकिन जितने भी साइट्स मैंने चेक किए हैं सब में अभी तक इतने ही चैप्टर्स अपलोड हुए हैं, तो मैं इसके बाद और अपडेट इसके विषय में नहीं दे पाऊँगी। तो आज का जो एपिसोड होगा वो कैसे हमारे CEO और यी के बीच का रिलेशनशिप और उसका जो फ्रेंड ए है उसके बारे में होगा। और इसके बाद मैं इसका कोई अपलोड नहीं करूँगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये स्टोरी पसंद आई होगी। और यदि आपको इसमें ऐसा लगता है कि कोई कैरेक्टर आपको पसंद है या आप इस स्टोरी के बारे में कुछ बोलना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइए, मैं कमेंट्स के सारे रिप्लाई दूँगी। और एक बात और कि आ, मुझे दो लोगों ने दो स्टोरी रिकमेंड किया हुआ है। तो जिन्होंने मुझे पहले स्टोरी रिकमेंड किया था मैंने उनका स्टोरी चेक किया है। तो जिसने पहले मुझे रिकमेंड किया था, मतलब जिसका कमेंट फर्स्ट था, मैं उसका स्टोरी स्टार्ट करना चाहती हूँ। तो पहले मैं उसी स्टोरी को हमारे इस एपिसोड के बाद वाले जो एपिसोड्स आएंगे दूसरी स्टोरी से रिलेटेड, मैं उन्हें अपलोड करूँगी। एंड मैं कोशिश करूँगी कि मैं रेगुलर अपलोड करूँ, लेकिन यदि मैं रेगुलर नहीं कर पाती हूँ तो हर ऑल्टरनेट डे में अपलोड करूँगी, क्योंकि मुझे थोड़ा काम भी है। और किसी ने मुझसे ये भी पूछा था पिछले के पिछले एपिसोड में कि मैंने संडे कहा था लेकिन मैंने संडे अपलोड नहीं किया था। तो गाइस सॉरी फॉर that, क्योंकि मुझे यहाँ पर थोड़ा घर में प्रॉब्लम हो गया था मेरे, और मुझे काम का वर्कलोड बहुत बढ़ गया था, जिसकी वजह से मुझे रिकॉर्डिंग के लिए बिल्कुल टाइम नहीं मिला था। तो उसके लिए हो सके तो भैया मुझे माफ़ कर देना, इससे ज़्यादा तो मैं कुछ कह नहीं सकती। और thank you इस स्टोरी को इतना सपोर्ट करने के लिए एंड कांस्टेंट वॉच करने के लिए। मुझे लगा नहीं था कि स्टोरी इतनी लंबी चलेगी तो आप लोग इसको इंटरेस्ट लेके देखेंगे, बट मैं बहुत हैप्पी हूँ कि आप लोगों ने मुझे मोटिवेट किया इस स्टोरी को कंप्लीट करने के लिए और मेरा ये स्टोरी पूरा आपने टिल एंड तक देखा है। तो आइए हम अपना एपिसोड शुरू करते हैं। And thank you for subscribing and watching, और हो सके तो आगे भी सब्सक्राइब कीजिए please please please. Let's start.
तो अब ये जो हमारा ये है, पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि A and U biological brothers नहीं है, जैसा मैंने बताया था, और यू जो है वो पार्टी में आया हुआ था। तो हमारा ए जो है यू को देखता है और एकदम से शॉक हो जाता है कि यू भी पार्टी में है करके। और तभी ये दोनों जो फ्रेंड्स हैं, जो सेट के फ्रेंड्स थे, वो लोग बोलते हैं कि ये कौन है आ, और तुमको इसके इसको सुनने की ज़रूरत क्यों है करके। तो तभी हमारा जो थोड़ा हल्के ग्रीन हेयर वाला लड़का है वो बोलता है कि ये थोड़ा सा देखा दिखाया आदमी लग रहा है, पर इसको किसने इनवाइट किया होगा और क्या तुमने देखा नहीं कि वो लोग टुगेदर आए हैं, मतलब साथ में आए हैं। तभी ये पिंक हेयर वाला लड़का है जो आता है और बोलता है कि गाइस रिलैक्स, वो सिर्फ तुम्हें हाय बोलना चाहता है। मेरा जो दोस्त है अभी अभी कंट्री में वापस लौटा है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यदि हम एक दूसरे को जान पहचानेंगे तो। और तभी ये पर्पल हेयर वाला आदमी बोलता है, मतलब इसका मुंह खुला रह जाता है, और पिंक हेयर वाला आदमी बोलता है कि तुम्हें तो पता ही है कि मल्टीपल फ्रेंड्स बनाना यानी कि मल्टीपल पाथ्स को ओपन करना, यानी हम जितने भी दोस्त बनाते हैं हमारे उतने अपॉर्चुनिटीज़ खुलते हैं। तो ये पर्पल हेयर वाला लड़का बोलता है कि तो क्या वो कल्चर्ड आदमी है, आ, आ, मुझे लगता है कि तुम भी कल्चर्ड ही हो करके। पर ये हमारा जो दूसरा आदमी है, I guess ये लिंशी का शायद कज़न हो, पता नहीं, अभी तक मुझे नाम नहीं पता है, तो लेट्स आगे देखते हैं। तो ये बोलता है हल्के ग्रीन वाला हेयर वाला आदमी कि आ, मैंने इसे पहले क्या कभी पहले कभी देखा है क्या, मुझे ऐसा लगता है कि मैंने इसे कहीं पहले देखा है। तभी ये पिंक हेयर वाला आदमी यू को इंट्रोड्यूस कराता है कि हमें आपसे मिलके खुशी हुई करके, और बोलता है कि तुम लोगों ने लू ग्रुप के बारे में तो सुना ही होगा और जो भी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में और फैशन इंडस्ट्री में है वो इन सबसे फैमिलियर होंगे। मतलब देखिए वो लोग कैसे एसेसरीज़ वगैरह बनाते हैं और वो बताता है कि ये लोग जो है इस टाइप की चीज़ें पहनते हैं, ज्वेलरी एंड वॉच जो है आप लोग पहनते हैं और कॉस्मेटिक्स है और परफ्यूम वगैरह लगाते हैं और ये ये सब जो ब्रांड है वो सब लू ग्रुप के यहाँ से आते हैं करके। तो मेरे पास और कुछ ज़्यादा नहीं है लू ग्रुप के बारे में बताने के लिए, और तुम लोगों तो मेरे से ज़्यादा अच्छे से पता ही होगा। अब क्या होता है, ये तीनों लड़कों को कुछ समझ में नहीं आता है कि आखिरकार चल क्या रहा है, और हमारा ए भी जो है बहुत लॉस्ट सा होता है और वो सोचता है कि अचानक से ये क्या हो गया करके। और तभी एक लड़का बोलता है कि एनीवे अब ये जेंटलमैन जो है यंग मास्टर लू ग्रुप के हैं और इनका ये जो है मिस्टर लू के ऑफिशियली ग्रैंडसन है, यानी हमारा ये जो यू है वो अभी लू ग्रुप का आदमी है करके। तो ये जो है आगे चल के फ्यूचर में लू ग्रुप का ही हायर बनेगा, मतलब वारिस बनेगा। तो हम लोगों को ऑनर होना चाहिए कि हम लोग आज सब टुगेदर हैं आज रात, और आ, क्या तुम लोग इस बात से एग्री नहीं करते हो क्या? अब ये जो होता है उसको बहुत अभी भी शौक लग रहा होता है और तभी वो अपने हाथ एकदम से इन दोनों के पीछे करता है और हमारा पिंक हेयर वाला आदमी पूछता है कि तुम एक दूसरे को जानने के लिए वो हो क्या, मतलब इंटरेस्टेड हो क्या, और ये बहुत रेयर अपॉर्चुनिटी है और हमारे गेस्ट भी यहाँ आ गए हैं और तो मैं इस चीज़ को पास आउट नहीं करना चाहता हूँ। और जो लू ग्रुप है उसने सात से भी ज़्यादा, सेवेंटी से भी ज़्यादा ब्रांड उसने ओन किए हुए हैं और वो बहुत सारे मल्टीपल फील्ड्स में जैसे परफ्यूम्स, कॉस्मेटिक्स, ज्वेलरी, लिकर, इन सब में है। और क्या इस टाइप के जो ब्रांड्स है उसका एंडोर्समेंट तुम लोगों को नहीं चाहिए क्या? अब ये दोनों लड़के अभी भी सुन रहे होते हैं और तभी वो बोलते हैं कि ऐसा नहीं है क्या कि तुम सेलि सेलिब्रिटीज़ जो हो यहाँ आते ही इसी पर्पस से हो करके। उतनी देर में ये जो पर्पल हेयर वाला आदमी है उसका नाम यामिनो चैन है, तो वो बोलता है हेलो मेरा नाम यामिनो चैन है करके। और हमारा यू जो है वो अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता है कि मैं जो हूँ <coughs> वो यू ए आई लू हूँ करके। और तभी ये ग्रीन हेयर वाले का नाम बताते हैं कि इसका नाम है टैंग। तो ये लोग सब एक दूसरे को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो चैन और टैंग, पर्पल हेयर वाला चैंग है और ग्रीन हेयर वाला टैंग है। तो उन, उन पिंक हेयर वाला बोलता है कि हम लोग जो है अब से फ्रेंड्स हो जाएंगे और यदि कोई अपॉर्चुनिटीज़ होगी फ्यूचर में तो हम आप लोगों के साथ कोलैबोरेट करेंगे। और तभी इनकी नज़र जाती है ए के ऊपर जो कि अभी भी अजीब तरीके से रिएक्शन दे रहा है। और पिंक हेयर वाला आदमी बोलता है कि तुम्हारा क्या ख्याल है? तो ए बोलता है, अपना हाथ आगे निकालता है थोड़ा हिचकिचाते हुए और बोलता है कि मैं उससे पहले ही वो कुछ बोले, जो यू है वो तुरंत उसका हाथ पकड़ लेता है और एकदम से लवी डवी सा होता है। और तभी एक होश आता है और ये बोलता है कि अब चूँकि यंग मास्टर लू को हम हमारे साथ और मेरे साथ ड्रिंक्स लेने हैं तो हम लोग उस तरफ चलते हैं। अब क्या होता है, चैंग और टैंग बोलते हैं कि वेट वेट, और तभी पिंक हेयर वाला आदमी बोलता है अरे अरे तुम लोग जाओ, यदि तुम लोग टायर्ड भी हो जाओगे तो तुम लोग ना अपस्टेयर्स पे चले जाना, वहाँ पर एक रूम है वहाँ रेस्ट ले लेना, और यदि तुम मेरा नाम लोगे तो तुम्हें तो पैर, पैर प्रेसिडेंटल सूट भी मिल जाएगा जो कि टॉप फ्लोर पे है। और तभी ये जो पिंक हेयर वाला आदमी है वो यू को आंख मार के बोलता है कि देखा मैंने कहा था ना कि, कि इतना भी मुश्किल नहीं है ये सब करना। अब क्या होता है, ये चैंग और टैंग जो हैं ये हमारे ए को लेके थोड़ा पॉजिटिव से हैं, तो ये पिंक हेयर वाले आदमी को एक थोड़ा सा कोहनी मार देते हैं और बोलते हैं कि हमने यी को प्रॉमिस किया था कि हम उसके साथ ए के साथ पूरी रात बिताएंगे और हमारे बीच में कोई नहीं आएगा करके। तो ए बोलता है इट्स ओके इट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ये जो जेंटलमैन है वो कुछ नहीं करेगा, ये सिर्फ मेरे साथ विंडो के पास में जाके बात ही करेगा। तो चैंग बोलता है कि लेकिन उतने में टैंग भी बोलता है कि चलो फॉरगेट इट, जो भी है तुम अपना ध्यान रखना ओके करके। अब क्या होता है, हमारा टैंग बोलता है यदि तुम मिस्टर लू को जानना ही चाहते हो तो हम तुम्हारे रास्ते में नहीं आएंगे करके। अब हमारा ए और यू आगे निकलते हैं, जिसमें कि मोस्टली ए जो है यू को खींच रहा होता है और बहुत नर्वस भी होता है। उसे लेके जाता है एक कोने में दीवार के खड़ा कर देता है और इसको अपनी बाहों के बीच में कैप्चर कर लेता है और इधर उधर देखने लगता है। आ, तभी देख के बोलता है कि ये अच्छी बात है कि इस सिक्योरिटी ने कुछ भी नोटिस नहीं किया। तभी हमारा यू जो होता है बोलता है बेब करके बोलता है। अब ए ना बहुत शौक होता है तो वो बोल देता है कि तुम अपना मुंह बंद रखो, तुमको ये रियलाइजेशन भी है कि यहाँ पर ऐसा करना कितना डेंजरस है और यदि तुमको इन सब के बीच के बीच में इन लोगों के बीच में आके रहना भी है तो तुम्हें लो आइडेंटिटी फॉलो करनी चाहिए थी। क्या चल रहा है, तुम अब क्यों यंग मास्टर लू बन के प्रिटेंड कर रहे हो, और ये बहुत ही इजी है यदि तुम पकड़े गए तो। तो ये हमारा यू जो है वो बताता है कि मैं प्रिटेंड नहीं कर रहा हूँ। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि ये जो हमारा ए है ना वो बोल रहा है, बोलता है कि आ, कि ये जो है आ, मतलब पिंक हेयर वाला आदमी जो है वो एकदम इडियट जैसा तो दिखता है लेकिन तुम उसको फूल नहीं बना सकते हो, और और ये क्या कहते हैं तुमको एक मिनट लगेगा, उसको एक सेकंड लगेगा यदि उसको कुछ करना पड़ेगा। और क्या तुम्हारे पास तुम्हारी खुद की आइडेंटिटी नहीं है क्या, क्या होगा यदि उसने सिक्योरिटी को बुला लिया तो। अभी क्या है, ए को पता नहीं है कि हमारे यू की ओरिजिनली आइडेंटिटी वाकई में मिस्टर लू है, क्योंकि उसके बायोलॉजिकल पेरेंट्स जो हैं उनका सरनेम लू है करके। तो अब ये बोलता है कि यदि तुम बहुत ही ज़्यादा लकी होगे तो वो सिर्फ इस प्लेस से ही तुम्हें बाहर निकालेंगे, और यदि तुम ज़्यादा लकी नहीं होगे तो हो सकता है वो पुलिस भी बुला ले, और तुम्हें बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि ये किस टाइप का क्राइम हो सकता है किसी और की आइडेंटिटी को यूज़ करना मतलब। तो और ऐसा करोगे तो क्या होगा यदि यू लू ग्रुप के लोगों को पता चल जाएगा और फिर वो लोग तुम को तुमसे रेवेंज लेना चाहेंगे और तुम तो सिर्फ एक डॉक्टर हो और तुम ऐसे कैसे कर सकते हो करके। और ये भी कोई मैटर की बात नहीं है। मैं जो शोबिज़ का बिज़नेस है वो कभी भी छोड़ दूँगा और मैं सोचूंगा कि मैंने अर्ली रिटायरमेंट ले लिया है, लेकिन यदि वो तुम्हारे साथ मैस आउट करेंगे तो ये बहुत ही हार्ड होगा और तब तुम क्या करोगे करके। तो हमारा यू जो है सारी बातें सुनता है और बोलता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो। तो ए बोलता है नहीं। तो यू जो होता है वो कुछ बोले उससे पहले ही ए उसको हाथ पकड़ता है और आगे निकाल लेके खींच के जाने लगता है। बोलता है हम लोग यहाँ से जा रहे हैं और तुम अपना जो सिर है वो नीचे रखो और मुझे फॉलो करो और मैं यहाँ से तुम्हें बाहर निकालूंगा, किसी को भी पता नहीं चलेगा। और हमारा तो अब ए जो है वो बहुत पैनिक कर रहा है, लेकिन यू जो है बड़ा खुश हो रहा है कि देखो कितना क्लोजली मेरे को यहाँ से लेके जा रहा है करके। अब क्या होता है, बिल्कुल भी वो हिलता नहीं है अपनी जगह से। तो ए उसकी तरफ देखता है और सोचता है अब क्या हुआ। तो हमारा यू जो है वो बोलता है बेब क्या मैंने तुम्हें कभी बताया नहीं कि मेरे बायोलॉजिकल फादर भी हैं। तो अब हमारा ए जो है ना वो बहुत शॉक हो जाता है। तो यू बताता है ए को अपनी बाहों में लेते हुए कि मैं वाकई में लू ग्रुप का वारिस हूँ करके। अब ए को अभी भी कुछ समझ में नहीं आता है और तभी यू बताता है कि मैंने अपना जॉब जो है हॉस्पिटल से छोड़ दिया है और अब मेरा नाम जो है यू ए आई लू मेरा नया नाम है करके। अब हमारा जो ए है वो अभी भी शॉक्ड है और उसके कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या चल रहा है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि टैंग जो है वो अपने ड्रिंक्स ले रहा होता है और कुछ कुछ खा भी रहा होता है। चैंग जो है वो बहुत रोकने की कोशिश करता है कि अरे तुम ये सब मत खाओ, लेकिन जो टैंग है वो बिल्कुल सुनता नहीं है। तो चैंग बोलता है कि तुम भूल गए क्या कि मैंने तुम्हें क्या कहा था, जो भी स्टफ़ यहाँ पर होता है उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी होती है। मतलब इनके ये जो जहाँ पर ये आए हैं जिस पार्टी में, उस पार्टी में जितना भी खाना है ना उसमें कुछ ऐसी चीज़ें मिली हुई होती हैं जिससे ये लोग को थोड़ा सा नशा सा होता है और फिर इनमें एक तरह की डिज़ायर्स जो हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं। तो ये बोलता है कि हमारा जो टैंग है वो बोलता है कि मैंने तो लेकिन आ, आ, ये अनसेफ है कि मेरे लिए, और ये मैं कैसे समझ लूँ करके, और यदि कोई प्रॉब्लम होगी तो ये तो सिर्फ फूड ही है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, ऑर्गेनाइज़र जो है उसके साथ हम सेटल कर लेंगे। और मुझे जो है ये मिठाई दिखी तो मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है करके। तो चैंग बोलता है what ever, तुम ऐसे भुक्कड़ों जैसा क्यों खा रहे हो करके। और तभी हमारा टैंग बोलता है कि तुम बिल्कुल ही एकदम ओबीडियंट डॉग की तरह दिखाई देते हो, जो बिल्कुल दूसरों की कही हुई बातों पे भरोसा कर लेता है। और तुम बहुत ही वेल ट्रेंड हो, ऐसा नहीं है क्या? तो तुम ऐसे क्यों हो करके। और फिर टैंग बोलता है कि अपनी आँखें खोलो और देखो इस हॉल को, ये, ये बहुत छोटा दिख रहा है लेकिन फिर भी इसमें कितने सारे लोग हैं और इसमें जो है बहुत सारे लोग आए हुए हैं और ये जो प्लेस है बिल्कुल स्ट्रीट मार्केट की तरह पैक्ड अप है करके। और हम लोग भी नाइट सूट्स में आए हुए हैं, पर लेकिन फैक्ट तो ये है कि यहाँ पर बहुत ही स्टफ़ी और हॉट है और हमें यहाँ पर पूरी रात खड़े रहना है और हम ऐसे बिना खाए पिए यहाँ पर खड़े रहेंगे। तो क्या तुम <coughs> समझ रहे हो कि ये लोग क्या करते हैं करके? और क्या तुम्हें प्यास नहीं लग रही है? क्या तुम कुछ पीना चाहोगे? क्या तुम कुछ कहना चाहोगे? अब हमारा जो चैंग है ना वो बहुत जल्दी से गुस्सा हो जाता है, बोलता है शट अप, मुझे भी प्यास लगी है, लेकिन इस पार्टी में किसी भी चीज़ को तुम छू नहीं सकते करके। तभी ये बोलता है कि मैं, मुझे तो पक्का किसी चीज़ ने पजेस कर लिया होगा, तभी मैं इस बोरिंग इवेंट में आने के लिए तैयार हुआ। अब चैंग जो है वो टैंग की बकवास से बहुत ही थक गया है, तो वो बोलता है शट अप। तो टैंग बोलता है नहीं, और बोलता है कि मुझे तो ये भी पता है कि इन लोगों ने कोई ट्रिक यूज़ की होगी और जिन याओ उनको भी अपनी ट्रिक में फंसा लिया कर, होगा करके। और मैंने वो भी देखा कि आ, हमारे फिल्मिंग फिल्म लोकेशन पे कैसे ये जो और ये है और अपने ब्रेक्स के टाइम पे सीक्रेटली जिन याओ से अपने कैरावैन में मिलता रहता है और उसके जो असिस्टेंट है वो भी आ, बाहर खड़े रहते हैं और वो लोग अपना पूरा दिन जो है उस वैन के अंदर गुजारते हैं। और तो हम बहुत जो हैं वो एडल्ट है, तो हमें भी पता है कि वो लोग अंदर क्या कर रहे होंगे इतने लंबे समय तक। आ, आ, और वो सोचता है कि वो बहुत अच्छी तरीके से अपनी चीज़ों को, ट्रिक्स को कवर कर रहा है, बट उसको नहीं पता कि मुझे ये सारी चीज़ें पता चल गई है। तो टैंग बहुत ही गुस्सा होता है और उसका कॉलर पकड़ता है, सॉरी चैंग गुस्सा होता है और टैंग का कॉलर पकड़ता है और बोलता है ये उनका प्राइवेट मैटर है, तुमको क्या हक है उनके बारे में ऐसा बोलने के लिए, तुम सिर्फ अपना बिजनेस देखो और ये नॉनसेंस मत करो। अब क्या होता है, हमारे टैंक को एकदम से चक्कर आ रहा होता है, उसका फेस लाल हो रहा होता है और बोलता है मुझे जाने दो, और बोलता है कि मैं कहने वाला था करके कि उसने ऐसी हरकतें की है तो उसको अपने जो कॉन्सिक्वेंसेस है उसको बियर करना पड़ेगा और एक ना एक दिन तो कोई ना कोई उसे एक्सपोज ही कर देगा। यानी टैंग का मानना है कि यी का और जो जिन याओ का रिलेशनशिप है वो एक ऐसा रिलेशनशिप है जो किसी को पता नहीं है और उसे पता है और एक ना एक दिन वो दुनिया के सामने एक्सपोज हो जाएगा। तो जो चैंग है हमारा वो टैंग को खींचता हुआ ले जाता है।
और उसको एक दीवार पे जाके पटक देता है। और तभी टैंग सोचता है कि कुछ तो प्रॉब्लम है और तभी चैंग बोलता है कि तुम अपना जो ये मुँह है उसको बंद रखो और यदि तुमने अब यी के बारे में ऐसे डिस्कस करने की, गॉसिप करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जो है इसके लिए तुम्हें पे करना पड़ेगा करके। और तभी टैंग बोलता है कि मेरे पास से हटो, मुझे ना सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है। तो चैंग बोलता है कि तुम्हारी जो अभी तक तो तुम्हारा मुंह बहुत चल रहा था एक मिनट पहले तक, अब तुम क्या डर गए हो क्या, और तुम्हें डर लग रहा है क्या कि मैं तुम्हारी पिटाई करूँगा। अब मुझे फाइनली पता चला है कि तुम कितने वीक फिजिक वाले हो और उसके बाद भी तुम पूरा समय चिल्लाते रहते हो और ट्रबल क्रिएट करते रहते हो। लेकिन हमारे टैंग की वाकई में तबीयत ख़राब हो रही होती है, उसे बहुत ही हॉट सा फील हो रहा होता है। और तभी चैंग बोलता है क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम किसी के भी साथ मैस कर सकते हो और क्या तुम लिन फैमिली के साथ मैस कर सकते हो क्या? वेल uh, यू तुमको पता होना चाहिए कि मैंने कभी भी तुम्हें सीरियसली नहीं लिया। यानी कि जो चैंग है वो लिन फैमिली का मेंबर है, यानी लिनशी से रिलेटेड ही कुछ होगा ये भी। तो बोलता है कि तुम यानी यदि कभी मेरे साथ मैस किया तो मैं तुम्हारे आँख में घुसा मार दूंगा करके। अब जो टैंग होता है वो तो कुछ समझ नहीं रहा था, वो अभी भी बोल रहा होता है कि मुझे बहुत ही हॉट फील हो रहा है और मुझे बहुत डिजी सा लग रहा है और मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। ऐसा कह के वो हमारे चैंग के सीने के ऊपर अपना सिर रख देता है। और चैंग जो बोलता है तुम स्टॉप करो ये प्रिटेंड करना और ठीक से सीधे खड़े हो जाओ। फिर भी वो देखता है और फिर उसके गाल पे हाथ लगाता है तो पता चलता है कि इसको तो फीवर है और बोलता है कि तुम जो हो बहुत बर्न कर रहे हो करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि शिप में ही ये लोग अभी तक चल रहे हैं और रात हो रही है और सब लोग यहाँ बैठे हैं। लिंशी बैठा है, मोमो बैठा है, CEO बैठा है, लिंगवाई बैठी है, यी है, रैन रैन है और हमारी मिस जिंग टिंग भी है और बिग हेड और रूरू भी है। अब ये लोग किसी टाइप का गेम खेल रहे हैं जिसमें हमारा मोमो बोलता है कि बैम्बू एट करके और तभी ये बोलता है कि तुमको लगता है कि क्या वो लोग ठीक होंगे, मैंने बहुत लंबे समय से उनके बारे में सुना नहीं है करके। और ये वहाँ पर एक चाल चलता है बैम्बू फाइव, मोस्ट प्रोबेबली ये एक कार्ड गेम जैसे ही कुछ होगा जो ये लोग गेम खेल रहे हैं। तो बेसिकली यहाँ पर यी को हमारे चैंग और डैंग की चिंता हो रही है, अभी उनका कोई आता पता नहीं है करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि आ, हमारा जो ये है चैंग टैंग के फेस पे हाथ लगाता है, देखता है कि कितना रेड है और इसको इसका बॉडी बहुत हीट हो रहा है।
और बोलता है कि हम, मुझे ऐसा लगता है कि तुमको बुखार है करके। और बोलते हैं कि एक काम करो, तुम रुको, मैं एंबुलेंस बुलाता हूँ। तो वो अपना फ़ोन लगा, निकाल के एंबुलेंस बुला रहा होता है, लेकिन टैंग जो है उसके कंधे पे सिर रख के ऐसे लटोर रहा होता है। और तभी हमारा ये जो चैंग है वो भी ब्लश करने लगता है और बोलता है कि भाई मेरे इतने क्लोज़ मत आओ, तुम्हारा जो बॉडी का हीट है वो बहुत ज़्यादा है और वो उससे मुझे भी हीट फील हो रहा है। और मैंने तुम्हें पहले भी कहा था कि यहाँ पर खाना मत खाओ, लेकिन तुमने मेरी बात सुनी नहीं। अब देखो तुम प्रॉब्लम में पड़ गए ना। और उसके बाद क्या होता है कि हमारा जो चैंग है वो अभी भी गुस्सा कर रहा होता है और बोलता है कि मैंने तुम्हें कहा था मेरे से दूर रहो और अपने आप को ठीक से दीवार से चिपका के खड़े रहो, लेकिन फिर भी वो सुनता नहीं है और उसके ऊपर आके <coughs> गिर जाता है और बोलता है कि भाई क्या कहते हैं, टैंग बोलता है कि भाई मेरे में कोई स्ट्रेंथ नहीं है, मैं ठीक से खड़ा नहीं हो पा रहा हूँ, तो तुम एक काम करो, मुझे अपना कंधा जो है थोड़ी देर के लिए उधार दे दो। ऐसा करके उसके कंधे पे सिर रख लेता है। तो हमारा चैंग बोलता है कि ठीक है, मैं एंबुलेंस बुलाता हूँ तुम्हारे लिए, और वो फ़ोन लगाने ही वाला होता है तो टैंग बोलता है नहीं नहीं तुम मत बुलाओ। तो हमारा टैंग टैंग बोलता है कि तुम बहुत ही टेरेबल लग रहे हो, तो तुम्हें हॉस्पिटल क्यों नहीं जाना है, और तुमने ऐसा क्या खा लिया है, और यदि तुम्हारे हेल्थ को कुछ हो गया तो फिर तुम बाद में रिग्रेट करोगे। तो हमारा टैंग बोलता है कि नहीं नहीं एंबुलेंस बुलाओ, ये बहुत एम्बेरसिंग होगा, और एंबुलेंस यहाँ आएगी तो कल मैं भी न्यूज़पेपर में हेडलाइंस में आऊँगा, जो कि बहुत ही ख़राब बात हो जाएगी, और मैं फिर आगे की ज़िंदगी कैसे गुजारूँगा करके। तो चैंग बोलता है कि तुम्हारी इमेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि तुम्हारा लाइफ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अपने आप को देखो, यदि तो कुछ हो गया तो इसका रिस्पॉन्सिबल कौन होगा करके, और ऐसा कुछ होता है तो तुम फिर मुझे ब्लेम मत देना क्योंकि मैं इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लूँगा। तो टैंग बोलता है कि ठीक है ठीक है, मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद ही ले लूँगा, एक काम करो मुझे ऊपर के कमरे में ले जाओ, मैं थोड़ा सा शावर करके सो जाऊँगा तो मुझे ठीक लगेगा। और तभी फिर से चैंग बोलता है कि ये जो है तुम्हारा फेस और भी ज़्यादा वर्स होता जा रहा है, एकदम हॉट हो रहा है और रेड हो रहा है, और तुम्हारा दिल भी बहुत तेज़ी से धड़क रहा है, और ऐसा मुझे लगता है कि तुम कहीं सडनली मर ना जाओ। तो हम क्या करते हैं कि हमें हॉस्पिटल जाना चाहिए, नहीं तो तुम्हें कुछ हो गया तो पुलिस सबसे पहले मुझे ही ढूंढेगी, और मैं किसी भी तरह तुम्हारी वजह से पुलिस स्टेशन पे नहीं जाना चाहती हूँ। और तो हमारा टैंग बोलता है तो फिर तुम्हारा क्या आइडिया है, और मुझे लेकिन एंबुलेंस में नहीं जाना है और ना ही मुझे हॉस्पिटल जाना है, मैं किसी भी चीज़ को लीक आउट नहीं होने दूंगा रिपोर्टर्स के हाथों।
तुम मुझे, यदि तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम मेरे साथ बॉदर नहीं होना चाहते हो तो मुझे बस तुम बाथरूम में बिठा के चले जाओ करके। और आ, आ, तो क्या कहते हैं हमारा जो चैंग होता है वो उसको धक्का दे देता है और बोलता है ठीक है फिर तुम यहीं बैठे रहो मैं जा रहा हूँ करके। तो टैंग बोलता है नहीं नहीं रुको, आ, मेरे को हेल्प करो, ये वाला फेवर मैं तुम्हें कभी चुका दूंगा करके, मुझे ऊपर वाले रूम में ले जाओ और मैं जो हूँ तुम्हारे लिए और प्रॉब्लम्स नहीं क्रिएट करूँगा और मैं जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है खुद ही ले लूँगा और हम लोग एक टाइम पे क्लासमेट्स थे तो तुम मेरे लिए इतना तो कर सकते हो और यदि तुम को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो तुमको मैंने जो भी कहा वो सब रिकॉर्ड कर लो करके। और तो हमारा चैंग उसकी तरफ देखता है और बोलता है कि आ, बस देखता ही रहता है क्योंकि हमारा टैंग बोल रहा होता है कि मैं तुम्हें फ्यूचर में कभी भी बॉदर नहीं करूँगा। तो हमारा चैंग जो है उसको उठाता है अपने साथ और बोलता है कि अपना हेड जो है उसको ठीक रखो और लंबी गहरी सांसें लो क्योंकि हमारे टैंग की जो ब्रीदिंग है वो बहुत हैवी है। और फिर उसको वो अपने साथ ले जा रहा होता है और बोलता है कि यदि हम किसी को मिल गए तो कह देना कि तुमने बहुत ज़्यादा पी रखी है। तो टैंग भी बोलता है ओके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं बड़े से कमरे में हमारा ए और यू है और यू ना ए को बेब करके बुला रहा होता है और ए अभी भी गुस्से में है। तो यू बोलता है कि मुझे एक्सप्लेन करने दो, आ, लेकिन मैं कहाँ से एक्सप्लेन करूँ। तो ए बोलता है कि एक काम करो, तुम बिगनिंग से ही एक्सप्लेन करो और एक भी सिंगल डिटेल को ओ, ओ, मतलब वो मत करना, आ, क्या कहेंगे इस शब्द को, एक भी सिंगल डिटेल को बताओ, कोई भी डिटेल मिस मत करना। तो हमारा जो यू है वो बोलता है ऑल राइट, तो मैं तुम्हें एकदम स्टार्ट से बताता हूँ कि जब मैं अब्रॉड में स्टडी कर रहा था उस टाइम पे हम लोग साथ में रहते थे और मेरे पास कुछ भी नहीं था कि मैं तुमसे हाइड कर सकूँ। और तभी ये बोलते हैं हाँ मुझे पता है कि तुम अब्रॉड गए थे स्टडी करने के लिए क्योंकि तुम्हारी बर्थ मदर करके मुझे सब पता है करके। तो यू बोलता है नहीं, अ, अ, मैं अब्रॉड गया था पढ़ाई करने के लिए तुम्हारी वजह से और मैं यहाँ से तुमसे दूर भी इसी वजह से रहा। तो ए को शौक लगता है और अपने मन में सोचता है अच्छा तो ये जो अब्रॉड गया था इसकी गल इस इसके लिए ये मतलब मेरी गलती है क्या कि ये अब्रॉड गया। और तभी फिर यू बताता है कि मैं यहाँ इस आज एज ए लू फैमिली का वारिस बन के आया हूँ, वो भी तुम्हारी वजह से। और तभी ये बोलता है वेट, मेरी वजह से क्यों करके, ऐसा सोच के वो अपने मन में ही सोच रहा होता है कि हर चीज़ की वजह मैं ही क्यों ही हूँ, क्यों हूँ करके, और यू के कान पे थोड़ा सा धक्का देता है। आ, आ, तो ये बोलता है लेकिन मेरे में इतना पावर थोड़ी ना है कि मैं तुम्हें यंग मास्टर बना दूँ।
वो भी एक मेजर फैशन ग्रुप का। और तो हमारा जो यू है बोलता है कि तुम मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट पर्सन हो, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करूँगा, आ, आ, मैं जो हूँ तुम्हें हर एक चीज़ दूँगा। आ, मैं पहले बहुत ही नैरो माइंडेड था, आ, मुझे ऐसा लगा था कि मैं तुम्हारे साइड में रहूँगा तो इतना ही काफ़ी होगा करके, आ, आ, लेकिन मुझे अब पता चला कि ऐसा काफ़ी नहीं है। तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए मुझे एक हाईएस्ट पोजीशन पे खड़ा होना पड़ेगा। तुम कितने ही डेजलिंग हो, ऐसा कह के उसके गालों पर हाथ लगाता है और बोलता है कि इतने सारे लोग हैं जो तुम्हें प्यार करते हैं करके। ए को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता, लेकिन फिर भी वो ब्लश कर रहा होता है और बोलता है वेट, तुम जितना भी बोलते हो उतना ही कम मैं समझ पाता हूँ, तो क्या तुम थोड़ा सिंपल तरीके से बोलना पसंद करोगे? तो जो हमारा यू है बोलता है ओके, और बोलता है मैं तुम्हारे सिंपल कर देता हूँ। ऐसा कह के वो एक एक गालों में हाथ लगाता है और, और करीब आ जाता है और बिस्तर पे हाथ रखता है। अब हमारा ए ना बहुत ब्लश कर रहा होता है। हमारे ए को अभी भी कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है, वो अपनी ही दुनिया में खो जाता है और सोचता है कि भाई मैं कौन हूँ और मैं कहाँ आ गया हूँ और ये क्या हो रहा है। और तभी हमारा यू जो है वो क्या एक ध्यान अपनी तरफ लाने के लिए वापस उसके गाल पे हाथ लगाता है और बोलता है कि बेब ज़रा वापस आ जाओ, यदि तुम ऐसे ही रहोगे तो मैं तुमको तब तक किस करता रहूँगा जब तक तुम्हें होश नहीं आ जाता करके। तभी यू को एहसास होता है कि उसको किस वगैरह किया गया और वो बोलने ए को एहसास होता है कि उसको किस किया गया, तो वो बोलने लगता है कि यू यू करके आ, तुमने अभी क्या किया करके, और एकदम से पीछे हट जाता है और बोलता है कि तुम वहीं पे रहो, वहाँ से हिलो मत, मेरे बिल्कुल पास मत आना करके। और तभी हमारा यू बोलता है कि मैंने तुम्हें डरा दिया क्या, I am sorry करके। तो ये जो है एकदम ब्लश कर रहा होता है, फिर भी वो पूछता है कि तुमने कुछ खा लिया है नीचे पार्टी में, और फिर उसको फ़िक्र होने लगती है और वो बोलता है कि यदि खा भी लिया है तो काम डाउन, तुम बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव मत हो करके, क्या तुम्हारा दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा है, लेकिन तुम ज़्यादा चिंता मत करो, और जो भी कुछ होगा उसका कुछ शायद मेजर इफ़ेक्ट नहीं होगा करके। तो यू ए को देखता है और ए जो है आ, आ, बोलता है कि भाई क्या प्रॉब्लम हो रखी है, ऐसा तो कभी इसने किया नहीं है करके। तो आ, हमारा यू बोलता है कि उन लोगों की ऐसी हिम्मत नहीं है। और तभी हमारा ए बोलता है कि एक काम करो, तुम जाके शावर ले लो और थोड़ी देर सो जाओ, तुम्हें ठीक लगेगा। और लेकिन फिर भी यदि तुम्हें बैड फील हो रहा है, तो एक काम करते हैं हम हॉस्पिटल चलते हैं। अब जब यू देखता है कि ए इतनी केयर कर रहा है तो वो एकदम से ब्लश करने लगता है और एकदम सेंटिमेंटल सा हो जाता है, पपी आईज टाइप हो जाती है उसकी, और वो फट से ए को हग कर लेता है। और तभी ये बोलता है क्या आ, <clears throat> मुझे नहीं पता क्या कि तुम्हें अनकंफर्टेबल फील हो रहा है कि नहीं, बट यदि हो भी रहा है तो तुम इसके साथ थोड़ा सहन करो करके। और यदि तुम इस मतलब जो भी दवाई इनके खाने में मिली होती है जिसकी वजह से इनको ऐसा फील होता है, यदि फिर भी यदि ये दवाई तुम्हारे सिस्टम से नहीं निकलती है तो तुम बाथरूम में जाके अपने आप ही अपने आप को अपने आप से डील कर सकते हो करके। यहाँ मतलब आप समझ ही रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ करके, लेकिन हमारे <laughs> यूट्यूब की पॉलिसी है कि हम क्लियरली नहीं बोल सकते। तो तो फिर हमारा ए जो है वो बोलता है कि मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए एक गिलास पानी लेके आता हूँ। <coughs> तो हमारा यू बोलता है कि एक हनी हनी मैं बिल्कुल ठीक हूँ करके। जो ऑर्गेनाइज़र हैं वो जो हमें खाना और ड्रिंक देते हैं वो सेलिब्रिटीज़ को जो हॉल में मिलता है उससे डिफरेंट होता है, तो तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और मुझे अभी तक रियलाइज़ नहीं होता जब तक कि मैं हॉल में नहीं गया था। जो भी वो सर्व करते हैं वो डायरेक्टली किचन से आता है और वहाँ पर उस खाने में कुछ भी गड़बड़ी नहीं होती है। और तभी ये बोलता है हाँ तो तुम इस तरीके से क्यों एक्ट कर रहे हो जैसे कि तुम्हें कुछ दे दिया गया हो, किसी ने नशीला पदार्थ फैला दिया गया हो। तो हमारा यू बोलता है कि बेब क्या तुम अभी भी नहीं समझ रहे हो, क्या मैंने तुम्हें बिल्कुल भी क्लियरली हिंट नहीं दिया है क्या? तो हमारा ये जो है अभी भी कंफ्यूज हो रहा होता है क्योंकि उसको पता तो चल रहा है लेकिन वो फिर भी समझ नहीं पा रहा है। तो हमारा ये बोलता है तुम्हारा क्या मतलब है कि मुझे क्या समझना चाहिए करके, और ब्लश करते हुए पूछता है। और तभी यू बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अभी भी इनफ हार्ड ट्राई नहीं किया है, I guess कि मे बी मुझे तुम्हें ना आ, तुम मेरा प्यार अभी भी पहचान नहीं पा रहे हो करके। तो ये बोलता है अरे तुम किस तरह की नॉनसेंस बातें कर रहे हो। और तभी बोलता है कि ठीक है, हमारा यू बोलता है कि ठीक है कोई बात नहीं, हमारे पास अभी भी बहुत वक्त है, तो तुम अपना खुद का जितना टाइम चाहो उतना टाइम ले लो करके। और फिर ऐसे बहुत प्यार से उसकी तरफ देखता है और बोलता है मैंने योंग को और को छुट्टी दे दी है, मतलब जो इसके असिस्टेंट है उन लोगों को छुट्टी दे दी है करके कि वो अपनी वाइफ के साथ रह सके क्योंकि उनके यहाँ न्यू बॉर्न बेबी हो हुआ है, तो वो अपने बेबी का फर्स्ट बर्थडे तक का केयर करेंगे, उतने दिन के लिए मैंने तुम्हारे असिस्टेंट को छुट्टी दे दी है। तो अब से एवरी मोमेंट मैं तुम्हारे साथ रहूँगा जब तक कि वो लोग वापस ना आ जाए। ये सुन के एक को और एक शौक लगता है, मतलब आज रात में एक को पता नहीं कितने शौक लग गए। पहले तो उसने ऐसे अचानक यू को पार्टी में देखा, फिर बाद में उसको पता चला कि जो यू है उसके रियल आइडेंटिटी जो है वो एज ए मिस्टर लू की है। और अब उसे ये भी पता चल रहा है कि उसके असिस्टेंट की को उसने एक महीने की छुट्टी दे दी है और अब से हमारा यू जो है ए के साथ पूरा समय टंगा रहेगा। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कैसे हमारा रूरू और बिग हेड बिस्तर में सो रहे होते हैं आड़े तिरछे होके। वाकई में बड़े क्यूट बच्चे हैं। अब क्या होता है, CEO भी बिग हेड को गोदी में लेता है और उसको उसके बिस्तर में अच्छे स्टार वाले पिलो पे टक इन करता है और फिर वहाँ पर बच्चों को दूसरे बिस्तर में एकदम अप टू डेट ठीक तरीके से सुला के ये लोग अपने बिस्तर की तरफ आता है और CEO ये से पूछता है कि क्या प्रॉब्लम है, <coughs> तुम सारी रात बहुत ही नर्वस दिखाई दे रहे थे करके। तो ये बोलता है कि जो यामिनो चैन है और टैन है, मतलब वो चैंग एंड टैंग जो है, अभी तक उन्होंने मैसेज का कोई रिप्लाई नहीं दिया है, मुझे उनके बारे में वरी हो रही है, क्या उन लोगों को कुछ हो गया होगा क्या। तो CEO बोलता है अभी तक दस भी नहीं बजा है और अभी तक पार्टी एंड भी नहीं हुई है, तो क्या पता वो लोग अपना फ़ोन उन्होंने अभी तक चेक नहीं किया हो। तो ये बोलता हाँ मुझे भी ऐसे ही लगता है। और तभी ये बोलता है लेकिन पार्टी तो स्टार्ट हुए काफ़ी टाइम हो गया है और मेरी तो आँख फड़क रही है, अ, मुझे ऐसा लगता है कोई मिनी अर्थक्वेक आने वाला है और मुझे ऐसा लगता है कि उन लोगों को कोई एक्सीडेंट में फंस गए होंगे करके। और तभी CEO बोलता है कि नहीं नहीं तुम चिंता मत करो, मैं किसी को उनके बारे में पता करने के लिए बोलता हूँ। तो यही बोलता है कि तुम जानते हो क्या पार्टी में किसी को। अब क्या हमारा ये अपनी आंखें में से पकड़ के बैठा होता है क्योंकि उसकी आंखें जो है वो फड़क रही होती है। अब CEO बोलता है कि वेल हम लोग बहुत क्लोज तो नहीं हैं बट मैं सिचुएशन पूछ ही सकता हूँ। तो CEO फ़ोन लगाता है, बोलता है कि मैं जिन याओ बोल रहा हूँ, सॉरी टू बॉदर यू, क्या मैं जान सकता हूँ क्या कि जो पार्टी है वो जो इस इवनिंग में हो रही थी। तभी ना सब लोग खुश हो जाते हैं कि जिन याओ का फ़ोन आया है और वो मिस्टर फैंग मिस्टर फैंग करने लगते हैं। वो मिस्टर फैंग आपके क्या इंस्ट्रक्शन है ऐसे करके पूछते हैं। और तो ही बोलता है उन लोगों से पूछो कि क्या उन लोगों ने चैंग और टैंग को देखा है। तो इफ़ क्या कहती मिस्टर जैंग उनको जानते होंगे तो हम उनको स्क्रीनशॉट भेज देते हैं और रेड कारपेट का। तो CEO ओके कहता है और फटाफट भेज देता है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा जो टैंग है वो माफ़ी मांग रहा होता है और एक गिलास पानी हाथ में लेके बैठा होता है और जो कि गिर जाता है।
और तभी चैंग बोलता है क्या तुम ठीक हो करके, और क्या तुम ठीक हो करके। और वो टैंक को बहुत उठाने की कोशिश करता है और बोलता है, तभी पूछता है क्या तुम उठे हुए हो, कुछ तो बोलो। तो टैंक बोलता है बहुत हॉट है, बहुत हॉट है, मुझे शावर की ज़रूरत है, मुझे हेल्प करो करके। और तभी चैंग बोलता है कि लकी मी करके, और फिर टैंक को वो गोदी में उठाता है और बाथरूम की तरफ ये लोग बढ़ते हैं। अब सारे कपड़े इनके उतर चुके होते हैं और ये किसी तरह टैंक को टब में घुसाने की कोशिश कर रहा होता है और जो टैंक है वो बच्चों जैसा बिहेव कर रहा होता है कि पानी बहुत ठंडा है। और तो चैंग बोलता है लेकिन तुम्ही ने तो कहा था कि तुम्हें पानी ठंडा चाहिए करके, और लेकिन ठीक है चलो मैं इसमें थोड़ा सा हॉट वाटर भी तुम्हारे लिए मिला देता हूँ और अब तुम जल्दी करो और मुझे छोड़ो करके। अब वो कैसे तैसे अपने आप को छुड़ाता है और टैंक को पानी के अंदर में डालता है। तो टैंक जैसे ही पानी के अंदर जाता है बोलता है ये बहुत गर्म है, ये बहुत गर्म है, ये बहुत गर्म है। अब जो इतनी ज़ोर से पानी उछलता है कि हमारे चैंग के कपड़े भी गीले हो जाते हैं और वापस टैंक चैंग से चिपक चिपक जाता है। तो हमारा अब क्या है, टैंग जो है वो बेसिकली गोदी में ही चढ़ गया है चैंग के। और तो चैंग बोलता है भाई तुमने मेरा जो सूट है वो पूरा का पूरा बर्बाद कर दिया है, अब तुम्हें इसके ड्राई क्लीनिंग का पैसा पेमेंट करना पड़ेगा और तुम बाद में अपने कहे हुए वर्ड्स के उसके ऊपर से मुकर मत जाना। और फिर बोलता है कि जो वाटर का टेम्परेचर है इस बार बिल्कुल सही है, तो अब तुम मेरे ऊपर से उतरो और टब में बैठो। किसी तरह वो इसे टब में बिठाता है और एकदम से धक्का देता है, बोलता है शटअप और जस्ट बैठो और यहाँ पर उधम मचाना बंद करो और तुम कितने ज़्यादा उधम मचाते हो करके। तो बेचारा टैंग जो बोलता है कि तुम कितना गुस्सा करते हो करके और तुम कितने आ, आ, ऐसे बिहेव कर रहे हो मेरे साथ, क्या तुम मेरा से रेवेंज ले रहे हो क्या? आ, आ, तो हमारा जो चैंग है वो बोलता है यदि तुम इसी तरह मेरे को नैग करते रहोगे तो मैं तुम्हें बिल्कुल हेल्प नहीं करूँगा और मुझे भरोसा नहीं होता कि आज मेरा लक इतना ख़राब है कि मैं पूरी रात ऐसे मेरे को टॉर टॉर्मेंट किया जा रहा है करके। तो क्या होता है कि वो शैम्पू निकालता है और बोलता है कि यहाँ पर तुम्हारे साथ वेट करने से तो अच्छा था कि मैं कहीं पे एक अच्छी परफेक्ट नाइट एंजॉय करता करके। अब क्या होता है कि वो शैम्पू निकालता है और वो बोलता है कि तुम क्या बात कर रहे हो, मुझे तो ये बिलीव करने में ही मुश्किल हो रही है। और तभी चैंग बोलता है कि भाई यदि ऐसा इस पार्टी में नहीं आता तो मैं भी कोई बीबीक्यू पार्टी और गे वीडियो गेम्स वगैरह खेल रहा होता और मैं अपने पपी को भी देख रहा होता और उसके साथ बैठ के कोई ड्रामा वैरायटी शो देख रहा होता। ऐसा करते हुए वो उसको क्या कहते हैं उसके सिर पे शैम्पू लगाता है और शैम्पू करने लगता है। और तभी ये भी बोलता है कि भाई इन सबसे तो अच्छा ही था यहाँ पर स्टक होने से और तुम्हारी सेवा करने से। और तभी हमारा टैंग बोलता है कि तुम इसे एक परफेक्ट नाइट बोलते हो, तो चैंग बोलता है कि क्यों नहीं, ये मेरा फेवरेट थिंग्स है करना और मैं ऐसी चीज़ें जो करता हूँ वो बहुत नॉर्मल पीपल भी करते हैं। ऐसा कह के वो फिर भी उसके बालों को शैम्पू कर रहा होता है। और तभी बताता है कि तुम शोबिज़ की जितनी भी डर्टी ट्रिक्स है उसके बारे में मुझसे मत कहो करके, ये सारी ट्रिक्स जो है मुझे बहुत सिक फील कराती हैं। अब उसका शैम्पू अभी भी चल ही रहा होता है। शैम्पू हो जाता है तो वो बोलता है thank you. और तो हमारा चैंग बोलता है चलो इतना तो है कि तुम मुझे thank बोल रहे हो और अपने आप को थोड़ा सा काबू में रखा करो और नॉनसेंस ज़्यादा मत बात करा करो, और मैं जो हूँ तुम्हें बेयरली अपना फ्रेंड कंसिडर कर रहा हूँ करके। अब नहलाना हो जाता है तो हमारा चैंग बोलता है कि भाई अब तुमने नहा लिया है, अब तुम बिस्तर में जाओ और, और मुझे भी अपने घर जाना है, मेरे डॉगी को मुझे खाना खिलाना है। अब टैंग को कुछ समझ में नहीं आता कि क्या करे, कैसे तैसे खींचातानी होती है और हमारे टैंग का टॉवल छूट जाता है। अब जैसे ही छूट जाता है तो चैंग और टैंग दोनों नीचे की तरफ देखने लगते हैं और हमारा जो चैंग है उसे हँसी आ जाती है और बोलता है कि बस तुम्हारे पास इतना सा ही है करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि CEO और ये जो है पार्टी का फुटेज देख रहे होते हैं। तो ये देखता है उस फुटेज में कि और जो यू है वो वहाँ पर है और वो कुछ कर रहा है, और तभी वो देखता है कि यू और ए जो है दोनों साथ में पार्टी छोड़ के कहीं जा रहे हैं। तो ये की जान में जान आती है और CEO बोलता है कि क्या तुम्हें अभी भी और देखना है क्या? तो ये बोलता है नहीं, अब देखने की ज़रूरत नहीं है, चैंग और टैंग जो है वो तो फ़ाइन ही होंगे करके, तो अब हम कंप्यूटर बंद कर देते हैं और अब हमें सोने जाना चाहिए करके। तो CEO बोलता है ठीक है चलो सोने चलते हैं, वैसे भी कल डॉग में आइलैंड में हम लोग पहुंचेंगे तो बच्चे बड़े खुश हो जाएंगे। तो ये बोलता है कि हाँ क्यों नहीं, मैं तो वहाँ जाके स्कूबा डाइविंग करूँगा और बहुत खुश हो रहा होता है। तो CEO बोलता है ठीक है मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा करके। अब दूसरी तरफ क्या होता है कि ए और यू जो है बिस्तर में लेटे होते हैं और सो रहे होते हैं और तभी ए जो है वो बोलता है कि ये क्या चल रहा है और क्या मुझे सोना नहीं चाहिए क्या, तो और एग्जैक्टली क्या हो रहा है करके, और मैं अपने लाइफ में इस पॉइंट तक कैसे आ गया करके।
और क्योंकि जो यू है अभी सो नहीं पा रहा होता है तो वो सोचता है कि क्या ये कोई मिस्टेक है क्या और ये क्या हो रहा है करके। और वो अपने मन में ये भी सोचता है कि हम लोग तो भाई हैं, फिर ऐसा क्यों हो रहा है करके। तो वो अपने बचपन की चीज़ें याद करता है कि कैसे यू उसको खाना खिलाता था, उसके साथ गार्डनिंग करता था और पढ़ाई में भी मदद करता था, और दोनों कैसे एक साथ तरबूज खाते थे और कैसे उन्होंने हाई स्कूल का एग्ज़ाम पास किया था। फिर ये हमारा ये सोचता है कि इन सब में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और हम अभी भी ऑर्डिनरी ब्रदर्स की तरह ही हैं, मे बी मैं ओवर थिंक कर रहा हूँ। क्योंकि क्या होता है, ए को याद आता है कि कैसे यू ने कहा था कि बेब क्या तुम अभी भी समझ नहीं पा रहे हो क्या, क्या मैंने इतना ऑब्वियस तुम्हें नहीं समझाया है क्या करके। अब क्या होता है, ए जो है अभी भी बहुत कंफ्यूज है और वो सोचता है कि यहाँ तो कुछ प्रॉब्लम है और बहुत ही ह्यूज प्रॉब्लम है और मुझे इसको केयरफुली सोचने की ज़रूरत है। तो उसे याद आता है कि कैसे जब वो गेम खेलता होता था तो यू कैसे उसको उसका जो कॉफ़ी है वो उसको पिलाता था और फिर उसी के कप में से खुद भी पी लेता था। और फिर कैसे जब उसके लेस वेस खुल जाते थे उसके पैर के, तो कितनी भी बारिश हो वो उसके लेसेस को बांध के देता था। और तभी एक दिन यू जो है वो एक बहुत ही अच्छे से जूते खरीद के लाता है जो कि हमारे ए को बहुत लंबे समय से पसंद होते हैं। तो ए बोलता है कि तुम्हें कैसे पता कि मुझे ये चाहिए था करके। और ऐसे करके एक के बाद एक उसको मेमोरीज़ याद आती है कि कैसे उसने उसको लॉलीपॉप भी खिलाई थी और वो ऑरेंज फ्लेवर की थी, तो उसने कहा था कि उसे पसंद नहीं है और ऐसा करके उसने यू को वापस कर दिया था, तो यू ने उसे खा लिया था करके। अब पर फिर वो सोचता है कि ऐसा तो सब नॉर्मल ब्रदर्स करते ही होंगे और ये जो है बिल्कुल भी वियर्ड नहीं है करके, और सोचता है कि वो वाकई में कंफ्यूज हो गया होगा। ऐसा सोच के वो यू के चेस्ट पे अपना सिर रखता है और सोने की कोशिश करता है। फिर सोचता है कि शायद ब्रदरली बॉन्ड के अलावा उनके बीच में कुछ भी नहीं है। तभी यू बोलता है कि बेब तुम सो क्यों नहीं रहे हो करके। उतने में ए एकदम से चौंक जाता है और बोलता है कि तुम्हें कैसे पता कि मैं नहीं सो रहा हूँ करके, मैं तो पहले से ही सो चुका हूँ और लाइक ए बेबी मैं सो रहा हूँ। अब यू बोलता है कि यदि तुम बेबी की तरह सो रहे होते तो तुम अभी तक खुर्राटे भर रहे होते। तो ये बोलता है कि मैं जब सोता हूँ तो मैं खुर्राटे नहीं भरता हूँ और यह सच नहीं है करके। और तभी जो यू है वो बोलता है ठीक है ठीक है मैं गलत था, तुम बिल्कुल भी स्नोरिंग नहीं करते हो करके।
और बोलता है कि चलो अब सो जाओ स्वीटी, ज़्यादा मत सोचो करके उसको अपनी बाहों में लेता है और उसको सुलाने की कोशिश करता है। और तभी जो ए है वो बोलता है कि पहले तो तुमने ऐसा किया जिसकी वजह से मैं सो नहीं पा रहा हूँ, अब तुम कह रहे हो कि मैं ओवर थिंक कर रहा हूँ। और तो यू बोलता है कि एक काम करो, जो भी है नेचर के हिसाब से चलने दो, मैं तुम्हें अपने आप को एक्सेप्ट करने के लिए फोर्स नहीं करूँगा करके, बस मैं इतना होप करता हूँ कि हम जैसे हैं वैसे ही रहें हमेशा और तुम मुझे एक पार्टनर की तरह भी इन फ्यूचर में ट्रीट करो करके। और मैं बहुत कोशिश करूँगा कि मैं भी तुम्हारे साथ लव में पढ़ सकूँ करके और मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूँगा। अब एक को और भी कंफ्यूजन होता है और वो एकदम से बोलने लगता है कि तुम अपना मुंह बंद करो, नहीं तो मैं डेफिनेटली सो नहीं पाऊँगा। अब ये सब हो जाता है और दूसरी तरफ देखते हैं कि अभी भी चैंग और टैंग के बीच का टसल चल ही रहा होता है। चूँकि चैंग ने टैंग के बिना कपड़े देख लिया था और वो हंस रहा था, तो हमारे टैंग को गुस्सा आता है और टैंग जो है चैंग की पैंट पकड़ के खींचने लगता है। तो चैंग बोलता है कि मुझे जाने दो, मुझे जाने दो करके, और कैसे तैसे वो अपनी पैंट को बचाए हुए रखता है कि कहीं ये आदमी उसकी पैंट ना उतार दे करके। और तभी टैंग बोलता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई थी मुझे ताना देने की कि बस मेरे पास इतना ही है करके, और तुम मुझे देखने दो कि तुम्हारे पास कितना है करके। और तभी चैंग बोलता है नहीं रुक जाओ, तुम जाके सो जाओ, मुझे अपने घर जाना है, मुझे अपने डॉगी को भी खाना देना है। और तभी चैंग ये भी बोलता है कि तुम अभी तक चिल्ला रहे हो, चिल्लाना बंद करो और जाके सो जाओ। तो हमारा जो टैंग है वो बोलता है नहीं, तुम्हें आज मुझे दिखाना ही पड़ेगा करके। और तभी हमारा चैंग बोलता है कि तुम्हारे पास अभी भी इतना स्ट्रेंथ कैसे बचा हुआ है और तुम इतना टाइटली कैसे मेरा पैंट पकड़ के खड़े हो सकते हो, तुम मुझे जाने दो करके। लेकिन पता नहीं क्या बात है कि टैंग ना एकदम से बहुत ही ज़्यादा उसका फेस रेड होने लगता है और बहुत ही ज़िद्दी हो जाता है और बोलता है नहीं तुम्हें मुझे दिखाना ही पड़ेगा, तुम्हारे पैंट के अंदर जो भी है उसको मुझे मैं देखना चाहता हूँ कि किसका कितना बड़ा है करके। और और बोलता है कि तुम इस दरवाजे से आज बाहर नहीं जाओगे जब तक कि तुम मुझे दिखाओगे नहीं करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जहाज़ जो है चल रहा है अभी भी पानी में और ये अभी भी सो रहा है, कभी इधर मुंडी करके कभी मुंडी मुंडी करके। और जब वो उठता है तो देखता है कि दोनों बच्चे भी ऐसे वहाँ पर लेटे हुए हैं, जिसमें से रूरू सो रहा है और बिग हेड जाग चुका है।
तो ये जो है बहुत खुश होता है और एकदम से बिग हेड को गोदी में लेने के लिए अपने हाथ बढ़ाता है और बोलता है गुड मॉर्निंग बिग हेड करके। और तभी अपने फ़ोन पे मैसेज भी चेक करता है जो कि हमारे चैंग और चैंग का होता है एक मैसेज और एक ए का होता है। तो ये बोलता है कि भाई मेरे को आज माफ़ कर दो, मैं अपना फ़ोन रात को देखना भूल गया था और आ, सब कुछ ठीक है और कुछ हुआ नहीं है। और लेकिन मैं ऐसा नहीं कह सकता कि कुछ भी नहीं हुआ है। अब ए, ए को तो बहुत कुछ बताना है लेकिन उसको बहुत एम्बेरसमेंट फील हो रहा है तो वो कुछ बता नहीं पा रहा है करके। और तो वो बोलता है कि एक्चुअली एक कुछ तो है जो मुझे बताना है बट मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। और फिर बोलता है कि ऐसा मेरे साथ ही क्यों हुआ कि मेरा ब्रदर, और वो फिर लिखता है ही ही करके। और हमारा जो ही है वो सोचता है कि क्या गड़बड़ी है यू के साथ, क्या चल रहा है। और दिखाते हैं कि वहाँ टाइपिंग टाइपिंग का आइकन बन के आ रहा है और लेकिन टाइपिंग टाइपिंग ही आ रहा होता है और कुछ भी मैसेज अभी तक आया नहीं होता है। और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा जो चैंग है वो गाड़ी में बैठा हुआ है और वो उसका भी मैसेज आता है कि सॉरी मैंने कल रात को जो था फ़ोन नहीं देखा करके और मैं उसके भाई के साथ कल चला गया था करके, तो वो लोग ठीक होंगे करके। और बोलता है कि मैं क्या है टेक्स्ट करके कंफर्म कर लूँगा। और तभी ये बोलता है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने अभी अभी ए से कांटेक्ट किया था और थैंक यू कल के लिए। और तभी ये पूछता है कि तुम और टैंक कैसे हो करके, क्या सब कुछ ठीक है, और मैं तुम लोगों को डिनर कराऊंगा करके जब मैं वापस आ जाऊंगा। तो चैंग बताता है कि हम लोगों को थोड़ा सा ट्रबल हुआ था पर अभी ठीक है करके, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो वो बोलता है ठीक है फिर मैं तुम्हें आने के बाद डिनर कराता हूँ। अब क्या होता है दूसरी तरफ दिखाते हैं रूरू को बिग हेड उठाने की कोशिश कर रहा होता है लेकिन रूरू नहीं उठता। तो बिग हेड रूरू की आंखें वाँखें खोलता है लेकिन फिर भी रूरू नहीं उठता। तो यही बोलता है कि रूरू उठो, हमें आ, सन सन में आ, सेकने का टाइम हो रहा है करके, तो अभी भी तुम नहीं उठोगे तो हम कैसे जाएंगे। और फैंग फैंग जो है और बिग हेड और मैं जो हूँ हम लोग डिलीशियस फूड खाने जा रहे हैं, लेकिन हमारा जो रूरू है फ्लिप होके वापस सो जाता है। तो ये बोलता है हम स्ट्रॉबेरी केक भी खाएंगे करके और कोकोनट पाई और एप्पल पाई भी खाएंगे करके। हाँ तो बोलता है हम कैरेमल पुडिंग भी खाएंगे और रास्पबेरी चीज़ और कर्ड भी खाएंगे, चॉकलेट पफ्स भी खाएंगे और सीवीड पोर्क रोल भी खाएंगे और मोचा के केक जो है मोचा केक्स भी खाएंगे। अब जैसे ही इतने सारे खानों का नाम सुनता है तो किसी तरह रूरू उठ ही जाता है और पूछता है और क्या करेंगे। और तभी ये बोलता है कि अब तुम्हारे उठने का टाइम हो गया और तुम्हें ब्रश करना है अपने दांतों को। तो अभी सब जोश में आ जाते हैं। अब क्या होता है, रूरू को केक्स खाने होते हैं, वो पेस्ट्री और केक लेके खा रहा होता है और दूसरी तरफ हमारे जो CEO हैं वो बिग हेड को स्पून से कुछ खिला रहे होते हैं। और तभी सब लोग बोलते हैं कि आज का न्यूज़ तुमने चेक किया क्या करके, और वो लोग फिर हंसने लगते हैं। और रैन रैन और वाई वाई भी देखते हैं और बोलते हैं कि चलो जिन लोगों ने अभी तक इतना बुरा काम किया था उन्होंने जो भी कुछ किया उसका नतीजा उन्हें भुगतना पड़ा। और फिर ऐसे मुँह मुँह हंसता हुआ ही को न्यूज़ दिखाता है और उस न्यूज़ में होता है कि किसी ने प्रेस में जो ग्लिम नाइट पार्टी थी वो इलीगल पार्टी थी और वहाँ पर कुछ गलत तरह के ट्रांजैक्शन हो रहे थे और कुछ बिग शॉट्स भी आए थे। तो जो भी आया था साइट में वो उनको सब सूट्स में बैठे हुए थे और ये मॉडर्न डे का टाइम था करके। तो मुँह बोलता है कि कितने सारे लोग होंगे जो ये बात जानते होंगे और ये वाकई में एक बहुत ही ब्रेव न्यूज़ है करके। और ये की भी आंखें फट जाती है। तभी रैन रैन बताता है हाँ जब पार्टी हुई थी तो उसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व थे पॉलिटिकल और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के, तो किसी ने भी इसे पहले रिपोर्ट नहीं किया था और लेकिन अब क्या है लोगों ने आर्टिकल भी बना दिया है और इसको स्टॉप भी नहीं किया जा सकता। और ये जो है अब बिल्कुल ही सबके सामने ओपनली आ गया है कि ये पार्टी जो है कितनी ख़राब होती है और यहाँ कितने गलत काम होते हैं करके। और जितने भी अभी तक विक्टिम्स हुए हैं उनको उन न्याय मिलना चाहिए और हमें अपने आप को इन ऐसे लोगों से बचा के रखना चाहिए और इन्हें तो ब्लैकलिस्ट कर देना चाहिए। तो रैन रैन बोलता है कि इतने सालों से ये लोग सब इनके पीछे थे और कितने हैप्पी लाइफ जी रहे थे और बहुत ही ज़्यादा रेकलेस हो गए थे और इन लोगों ने ऐसे एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा कि इनका जो इलीगल जो भी चल रहा था वो सब कुछ ऐसे पकड़ा जाएगा करके। अब दिखाते हैं हमारा जो टैंग है उसे हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया गया है और उसकी जो माँ है वो आती है और बोलती है बेटा चिंता मत करो और जिसने तुम्हें हर्ट किया है मैं उसे कभी छोड़ूंगा नहीं। और तभी हमारा टैंग बोलता है मॉम मुझे ऐसे मत बुलाओ करके। अब क्या होता है कि और अंकल बोलते हैं कि चैंग तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद हमारे बेबी का ख्याल रखने के लिए। और मुझे नहीं लगता था कि तुम मेरे बच्चे के इतने पास में हो। जब वो रिकवर हो जाएगा तो हम उसे thank you करने के लिए तुम्हारे पास लेके आएंगे। तो क्या कहते हैं हमारा जो चैंग होता है वो मिसेस लिन और मिस्टर लिन को thank बोलता है कि thank you और मैं हैप्पी था इसको हेल्प करने के लिए। और तभी मिसेस लिन बोलती है कि आप भी अपना ख्याल रखना और हमको कुछ बिज़नेस का डील करना है करके। तो चैंग जो होता है बोलता है ठीक है मिसेस लिन, मैं अब चलता हूँ करके। चूँकि कई लोगों ने इस कहानी का नाम पूछा है तो मैं इस कहानी का नाम आपको जब स्टोरी ख़त्म होने वाली होगी तब इस स्टोरी का नाम मैं बताऊंगी। आप लोग भी चाहें यदि पढ़ने में इंटरेस्टेड है तो आप लोग इसे किसी भी साइट पर पढ़ सकते हैं, और यदि आप ना चाहें और सिर्फ सुनना चाहें तो आप लोग ये एपिसोड यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए आगे की स्टोरी देखते हैं। अब ये जो है शिप तो है जो सी में चलता ही जा रहा है और हमारा जो रूरू है वो बहुत हैप्पी है और उसके हाथ में एक टॉय जैसा है जिसको वो स्विश स्विश करके इधर उधर घुमा रहा है करके, और बोलता है कि ये और जो फैंग फैंग है वो लोग ऐसा करते हैं करके, और वो लोग अपना बेस्ट मूव्स जो है लेते हैं और बड़ी सी फ़िश को सी के एकदम गहराई से पकड़ के लेके आते हैं। अब जो बिग हेड है वो ये सुनता है और उसकी आंखें चमक जाती है और रूरू बिग हेड को एक्सप्लेन करता है कि बहुत ही ज़्यादा बड़ी फ़िश होती है, बहुत ज़्यादा बड़ी फ़िश। तो बिग हेड का भी मुंह खुलता है, वो भी कुछ बोलना चाहता है लेकिन अभी बोल नहीं सकता है। और ये दोनों अपना ही बैठ के खेल रहे होते हैं और मिस जिंगटिंग जो है वो भी बैठ के इंतज़ार कर रही होती है और बोलती है कि ये लगता है अब वापस आने का टाइम हो गया है करके। तो रूरू बोलता है कि जब मैं बड़ा होऊंगा तो मैं भी यी और फैंग फैंग की तरह ही बनूंगा। और जो हमारा जो सी होता है उसके अंदर बहुत सारे ट्रेजर होते हैं और सी के अंदर गहराई में बहुत सारे ट्रेजर होते हैं और बहुत सारे गुड ट्रेजर्स होते हैं ओशन के के अंदर करके। तो मैं जो हूँ ट्रेजर हंटर बनूंगा और जब मैं बड़ा हो जाऊंगा करके। अब वो अपने आप को इमेजिन करने लगता है सब पायरेट के ड्रेस में और सोचता है कि वो हमारा ट्रेजर हंटर बनेगा करके। अब क्या होता है, हमारा यी निकल के आता है। तो रूरू देखता है और बिग हेड भी देखते हैं और दोनों यी यी बोलते हैं और बोलते हैं कि तुम आ गए। और तभी रूरू पूछता है कि अरे भाई तुम तो आ गए, लेकिन बड़ी सी फ़िश कहाँ है? और रूरू फिर से पूछता है कि where is the big fish? तो ही आके सैंड के उसमें लेट जाता है और दिखाता है कि वो देखो वो लोग लेके आ रहे हैं। रैन रैन और CEO के हाथ में एक बड़ी सी फ़िश होती है और वो बोलता है कि ये जो है सरपेंट मॉन्स्टर है करके। और रूरू और बिग हेड की आंखें एकदम बड़ी बड़ी हो जाती है, मुंह भी खुला हो जाता है। और तभी सब लोग बड़े खुश होकर आगे बढ़ते हैं और वो जो सी मॉन्स्टर वाली जो फ़िश है उसको ज़मीन पर रखते हैं और बोलते हैं कि जल्दी करो जल्दी करो। अब मोमो भी देखता है और बोलता है कि मैं जो हूँ मैं अलाइव हूँ और आ, मेरी जो सेंस है वो भी वापस आ गए हैं करके। और तभी मोमो बताता है कि एक मिनट के अंदर मेरा सेल फ़ोन जो है और मुझे टॉर्चर करने वाला है और तुमको अपने आप ही नेक्स्ट टाइम जाना पड़ेगा और मुझे कभी भी अपने फ़ोन से अलग नहीं होना था, कभी एक सेकंड के लिए भी मैं अपने फ़ोन से अलग नहीं हो सकता। तो ये बोलता है ओके। एक्चुअली इस आइलैंड में मोमो तो आ गया, लेकिन शायद उसके फ़ोन के नेटवर्क में कुछ समस्या हो रही है। मोमो अभी भी अपना फ़ोन देख रहा होता है। तो ये पूछता है क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है, क्या कुछ हो गया है, क्या कुछ ग्लिम नाइट जो अभी न्यूज़ हमने सुनी थी उसके बारे में कुछ है क्या? तो मोमो बोलता है हाँ एंड नहीं भी। तो ये बोलता है तो ठीक है तुम हमें बताओ करके कि क्या है। तो फिर मोमो बताता है कि लू ग्रुप जो है उसने अनाउंस किया है कि वो अपने सारा जो पार्टनरशिप है ग्लिम नाइट के साथ कैंसिल कर रहे हैं और उन्होंने ये भी कहा है कि वो जितने भी उनके ब्रांड और इवेंट्स कनेक्टेड थे वो भी सब वो कैंसिल कर देंगे करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारे कैसे CEO रूरू और बिग हेड जो है वो खेल रहे होते हैं, लेकिन मोमो ये बताता है कि जो लू ग्रुप है उन्होंने काफ़ी सारे सीनियर एग्जीक्यूटिव जो इस स्कैंडल में थे उन लोगों से भी रिश्ता तोड़ लिया है करके। और तब ये बोलता है कि ये लेकिन कोई बिग डील नहीं है करके। तो मोमो बताता है लेकिन उन्होंने अपने ग्रुप का जो वारिस है वो भी अनाउंस करने का सोचा है। तो ये थोड़ा सोच में पड़ जाता है। दूसरी तरफ हमारा मोमो बहुत खुश हो रहा होता है और बोलता है कि मेरे पास जितने भी फ्रेंड्स हैं वो बहुत ही इनविजिबल हैं और बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स हैं और हमारा जो मैं अपने फ्यूचर में जो हूँ एकदम गॉसिप गॉसिप किंग के नाम से बुलाया जाऊँगा करके। और ऐसा बोल के वो लोग हंसने हंसने लगता है और सब लोग उसको देखने लगते कि मुँह जो है थोड़ा सा पगला सा गया है करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा टैंग और चैंग कैसे मिल रहे हैं। तो हमारा चैंग बोलता है कि तुम कैसे इतनी जल्दी काम पे आ गए, अभी तक तो तुम ठीक से रिकवर भी नहीं किए हो। आंटी ने, ने, ने मुझे कहा है कि मैं तुम पे आँखें रख, आँखें रखूँ करके। तो चैंग बोलता है कि मैं जो हूँ अभी लॉग ऑफ होऊंगा और शावर लूँगा और थोड़ा टाइडी अप होऊंगा और फिर उसके बाद तुमको हॉस्पिटल में देखने आऊँगा और तुम्हें कुछ डिनर के लिए चाहिए क्या, तो मैं लेके आऊँगा करके। तो टैंग बोलता है हाँ आते वक्त मेरे लिए पोर्क जो है वो गार्लिक सॉस में लेके आना और इस इस रेस्टोरेंट से लेके आना जो साउथ सिटी के साइड में है। तो चैंग बोलता है ओके। और तभी टैंग बोलता है मैंने तो बस ऐसे ही बोल दिया था, तुम तो जानते ही हो कि मेरा जो मुंह है वो कैसा है, मेरा ब्रेन तो स्लो है लेकिन मेरा मुंह बहुत फास्ट है, तो मैं कुछ भी बोल देता हूँ और मैं तुमसे लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहता था, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि अगली बार से जब भी मैं कुछ बोलूँ तो मैं थोड़ा सोच समझ के बोलूँ। और तभी हमारा चैंग बोलता है कि मैं तुम्हें जानता हूँ कि तुम्हारा दिमाग कैसा है, लेकिन चलो ठीक है, तुम्हें रियलाइज़ तो हुआ कि तुम्हारी क्या गलतियाँ हैं, अब तुम जाओ और जाके रेस्ट करो और लॉग ऑफ करो और मेरा इंतज़ार करना, मैं आता हूँ करके। अब हमारा जो टैंग है वो बहुत ही ब्लश करने लगता है क्योंकि आखिरकार वो उसी इंसान का इंतज़ार करने जा रहा है जिसे वो पसंद करता है करके। तो दोबारा एक बार उसके वर्ड्स उसे याद आते हैं कि मेरा वेट करना, मैं आता हूँ करके। अब ये जो होता है वो हमारे यू को लेके थोड़ा सा चिंता में है, तो वो बोलता है कि आ, तो जो लू फैमिली है वो सिंपल नहीं है, तो तुम थोड़ा सा केयरफुल रहना और अपना जो टाइम है मेरे पे वेस्ट करना बंद करो। तो यू जो होता है एक ही हाथ को पकड़ लेता है और बोलता है कि कहीं पे भी टाइम वेस्ट करना करना ज़रूर टाइम वेस्ट करने जैसा होगा, लेकिन तुम्हारे साथ टाइम बिताना बिल्कुल भी वेस्ट करने जैसा नहीं है और मेरा जितना भी टाइम है सब तुम्हारा है करके। तो हमारा जो ए है वो ब्लश करने लगता है और हमारा ये बोलता है तुम्हें समझ में आया जो मैंने अभी अभी कहा? तो यू बोलता है कि हाँ मुझे सब समझ में आया कि तुम मेरे वरी कर रहे हो करके। हमारा ए अभी भी ब्लश कर रहा होता है और यू बोलता है कि थैंक्स मेरी केयर करने के लिए, ये तुम इस तरह मेरी केयर करते हो तो मुझे बहुत हैप्पी फील होता है करके, और मुझे अंडरस्टैंड करने के लिए भी थैंक यू, तुमसे ज़्यादा अच्छा कोई भी मुझे अंडरस्टैंड नहीं कर सकता है। अब ए एकदम ब्लश कर रहा होता है और यू बोल रहा होता है कि वो बहुत खुश है, और तभी ए बोलता है कि तुमको कुछ भी अंडरस्टैंड नहीं किया तुमने, दूर हटो मेरे से करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि एक आइलैंड है जो हार्ट शेप का है और सुंदर है और सब लोग अभी भी शिप में बैठे हैं और रिलैक्स कर रहे होते हैं, लेकिन CEO जो है थोड़ा सा थका हुआ होता है। तभी असिस्टेंट बोलता है कि सर पिछले कुछ समय से आप बहुत ही एग्जॉस्टेड दिख रहे हैं। तो CEO अपने मैनेजर की तरफ देखता है, मैनेजर को भी नहीं समझ में आता, लेकिन लिंशी और जो हमारा लिंगवाई का अब फियांस है वो देखते हैं और उनकी आंखों में स्पार्कल होने लगता है और हमारा जो CEO है वो बेचारा थका थका सा ड्रेन्ड दिख रहा है।
अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हॉस्पिटल में चैंग और टैंग होते हैं और टैंग को को क्या है कि हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था, जैसे कि मैंने पहले बताया था। तो डॉक्टर बोलता है कि जो तुम्हारे रिज़ल्ट आए हैं उससे तो पता चलता है कि तुम्हें कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, जितना तुमको रेस्ट लोगे तुम उतनी जल्दी ठीक हो जाओगे और तुम अपनी एलर्जीज़ को भी अवॉइड कर सकते हो। तभी टैंग बहुत पैनिक हो रहा होता है और बोलता है कि मैं एक दो दिन तक और हॉस्पिटल में रहना मुझे ऐसा लगता है कि ठीक रहेगा, यदि री रिलैप्स हो गई मेरी एनर्जी एलर्जी तो क्या होगा करके। तो चैंग बोलता है कि क्या क्या कह रहे हो तुम, क्या तुम एडिक्टेड हो हॉस्पिटल में रहने की? और यदि किसी और को ये कहा जाता कि वो घर जा सकता है तो अभी तक तो वो खेल कूद रहा होता, तो क्या तुम यहाँ पर ऐसे रहना चाहते हो? ऐसा नहीं है कि हॉस्पिटल तुम्हारे घर से ज़्यादा बेटर है, प्लस यहाँ पर अदर लोगों अदर पेशेंट्स को भी ट्रीटमेंट देना है और तुम उनका बिस्तर यहाँ पर ऐसे ऑक्यूपाई करके रखे हो तो ये ठीक बात नहीं है करके। अब जो टैंग है वो सोचता है कि मैं क्या करूँ, तो चैंग बोलता है कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के जितने भी पेपर्स हैं वो कलेक्ट करके इस आफ्टरनून तक तुमको डिस्चार्ज कराता हूँ और तुम अपने काम के साथ कंटिन्यू करके रखो। तो डॉक्टर ये बात सुनता है, बोलता है ठीक है। अब जो चैंग है वो डिस्चार्ज प्रोसेस के लिए हॉस्पिटल से जाने की तैयारी करता है, लेकिन हमारा जो टैंग है वो बहुत सैड हो रहा होता है क्योंकि उसको हॉस्पिटल छोड़ के नहीं जाना होता है। वो बोलता है कि यदि मैं डिस्चार्ज हो गया तो मेरे पास फिर हमारे चैंग को देखने के लिए कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं होगा। तो वो सोचता है कि और यदि हम वापस चला जाऊंगा मैं अपने घर में जहाँ पर मैं था या अपने ऑफिस वगैरह में, तो मैं हम कैसे मतलब मैं चैंग से मिलूँगा और उससे इंटरेक्ट करूँगा और उससे कोई भी रिलेशनशिप रख पाऊँगा करके। और यदि फिर भी हम लोग मिलते हैं तो हो सकता है कि हम लोग सिर्फ एक दूसरे के साथ थोड़ी बहुत ग्रीटिंग्स को एक्सचेंज करें, जैसे हाय हेलो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करके।
तो वो अपनी मुट्ठी भींचता है और बोलता है कि तो ऐसा है कि मुझे कुछ तो करना पड़ेगा जिससे मैं यहाँ हॉस्पिटल में रह सकूँ। एटलीस्ट इस तरीके से चैंग जो है मेरा टेक केयर कर सकता है और मैं उसके साथ रह सकता हूँ करके। तभी टैंग सो टैंग सोचता है कि क्या करूँ, तो वो एक नाटक करने लगता है कि अरे अरे मुझे तो अच्छा फील नहीं हो रहा है। तो चैंग पूछता है अच्छा तो तुम्हें कहाँ पर अच्छा फील नहीं हो रहा है? तो टैंग बोलता है कि मुझे सभी जगह पे अच्छा फील नहीं हो रहा है, मैं जो हूँ हॉस्पिटल छोड़ के नहीं जा सकता हूँ। तो चैंग बोलता है तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि तुम बच्चों की तरह बिहेव कर रहे हो और तुम्हें लगता है कि हॉस्पिटल तुम्हारा घर है करके, और यदि तुम लग्जरी में लग्जरी होटल में और रिसोर्ट में रह रहे हो तो तुम्हें फिर भी समझ सकता, पर ये हॉस्पिटल में रहने का क्या मतलब है और ये क्या चल रहा है करके। तो टैंग क्या है बोलता है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि तुम्हारे कारण मुझे ऐसा करना पड़ रहा है, और फिर ब्लश कर रहा होता है।
अब क्या होता है, दूसरा दिन होता है जहाँ पर हमारा जो सूरज है वो भी ज़ोर शोर से निकला है।
और ये जो है स्ट्रेचिंग कर रहा है, रूरू उसके पैर पे लेटा हुआ है और जो हमारा बिग हेड है वो हमारे फैंग फैंग के ऊपर चेस्ट पे लेटा हुआ है। अब क्या होता है, ये बोलता है कि जिनियाओ तुम कुछ दिनों से बहुत ही ज़्यादा थके थके से दिख रहे हो करके, यदि तुम बीमार, तुम्हें सी सिक नहीं है, मतलब किसी किसी को होता है ना सी वाटर से सिकनेस, जो लोग वाटर के जहाज़ पे नहीं बैठ सकते हैं, तो कहीं तुम्हें वो तो नहीं है, और यदि वो नहीं है तो क्या तुम्हें मैं और बच्चे डिस्टर्ब कर रहे हैं क्या तुम्हारे स्लीप को? तो जिनियाओ बोलता है नहीं, इट्स रियली फाइन, मैं मैनेज कर सकता हूँ करके। तो ये बोलता है हाँ सही कह रहे हो, तुम काफ़ी दिन समय से ठीक से सोए नहीं हो और यदि ऐसे ही चलता रहा तो तुम्हारा हेल्थ जो है डिटोरिएट होगा और हो सकता है कि ये सारी चीज़ें फिर तुम्हारे रेस्ट को भी इफ़ेक्ट करें। तो जिनियाओ बोलता है कि नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं एक्सरसाइज अगर करता हूँ तो मुझे कोई थकान वकान नहीं लगेगी करके। तो ये बोलता है ये तो और भी गलत बात है करके। तो ये बोलता है कि तुम सिर्फ क्या कहते रेस्ट नहीं ले रहे हो, उसकी जगह तुम एक्सरसाइज कर रहे हो, तो अपना जो वाइटल एनर्जी है उसको बिल्कुल ही थका दे रहे हो, और तुम्हें ऐसा लगता है क्या कि अपने बॉडी के साथ ऐसा करना ठीक है क्या?
तो ये एकदम से मेन पोजीशन में आ जाता है और बोलता है कि हम ये सब नहीं करेंगे, मैं जो हूँ तुम्हारे लिए सॉल्यूशन फाइंड करूँगा। तो CEO बोलता है कि मैं सच में ठीक हूँ, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं बस थोड़ा सा सोना चाहता हूँ। तो यही सजेशन देता है कि कैसा रहेगा यदि हम सेपरेटली सोएं तो। आ, और बोलता है कि मैं सोफ़े पे सो जाऊँगा, तुम बेड पे सो जाना बच्चों के साथ। ये बात तो सुन के CEO को बहुत झटका लगता है और वो बोलता है नहीं, हम लोग सेपरेट सेपरेटली नहीं सो सकते हैं करके, क्योंकि ब्रोकन रिलेशनशिप का जो साइन होता है, पहला साइन वो यही होता है कि लोग अलग-अलग बिस्तर में जाके सोते हैं। तो हम absolutely can not sleep separately, तो इन दी एंड हम सेपरेटली नहीं सोएंगे करके। तो CEO बहुत उससे नहीं कह देता है और बोलता है मैं इस चीज़ के लिए एग्री नहीं करूँगा। तो बच्चे भी यी को देखने लेते हैं। अब यी को समझ में नहीं आता क्या करे करके, तो ये बच्चे सब के सब जिनयाओ को देखते हैं और बिस्तर के बीच में एक बनी का बनी वाला जो पिलो है वो लेके आते हैं, उसको लगाते हैं। और ये एकदम से अपने पोजीशन को वापस लेता है और बोलता है कि सुनो, ये साइड जो है हमारा है, जिसमें रूरू और ये बैठे वो वाला साइड ही का है, और जिसमें जिनयाओ बैठा है अब से वो साइड जिनयाओ का है। तो ये जो बीच में बनी वाला पिलो है उसको पॉइंट आउट करता है और बोलता है कि आज रात तुम ओबीडिएंटली इस साइड पे सोगे और ये जो बनी है इसमें इसका लाइन तुम क्रॉस नहीं करोगे और तुम हमारी तरफ नहीं आ सकते हो। और तभी क्या होता है, पीछे बच्चे भी एग्री करते हैं। तो CEO अपने मन में सोचता है कि क्या ये मेरा लाइन नहीं होना चाहिए क्या, क्योंकि CEO तो किसी की तरफ नहीं जाता है, लेकिन बच्चे और ये CEO की तरफ ज़रूर आते जाते रहते हैं। फिर भी CEO ओके बोल देता है। अब क्या होता है, ये बोलते हैं कि तुमको हम ये स्मॉल ब्लैंकेट भी दे रहे हैं और सॉरी फॉर ट्रबल। और बच्चे बोलते हैं फैंग फैंग, यानी कि अब हमारे CEO को एक ब्लैंकेट भी दिया जा रहा है। तो CEO बहुत खुश होता है और बोलता है अरे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल कोई ट्रबल नहीं है, अब से जो है मेरे पास भी एक स्मॉल ब्लैंकेट होगा जो मेरा खुद का होगा करके। तो ही बोलता है कि हम लोग देखेंगे कि आज रात को तुम कैसे बिहेव करते हो, यदि तुम यदि तुमने अपनी एनर्जी स्टोर नहीं करी तो हमको क्या है, तुम हमारे साथ सो नहीं पाओगे और नहीं तो हम जो है सेपरेट बिस्तरों में सोएंगे करके। और तभी बच्चे भी बोलते हैं कि हाँ हम देखेंगे कि तुम कैसे कर रहे हो करके, फैंग फैंग करके। तो CEO जो है अभी बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि उसको एक ब्लैंकेट मिल गया है। तो वो ब्लैंकेट को अपने गाल से लगाता है, बोलता है कि मैं अपना बेस्ट करूँगा। हाँ तो ये बोलता है ठीक है, अब हम लोग एडजन करते हैं अपनी मीटिंग और सोने के लिए चलते हैं। और रूरू बोलता है ठीक है, time for shut down eyes के लिए। बिग हेड भी गा गा करके बोलता है और जिन याओ जो है गुड नाइट बोल देता है। अब देखिए कैसा अरेंजमेंट है सोने का। एक छोटे से बिस्तर में हमारा बिग हेड है, उसके बाजू में रूरू है, उसके बाजू में ही है और फिर एक बड़ा सा बनी पिलो है और उसके बाजू में हमारे CEO यानी जिन याओ है। अब जिन याओ जब सोता है तो उसको ऐसे कुछ सपने हैं या आवाज़ें आ रही हैं जिसमें उसको आता है कि वो लोग आ रहे हैं, वो लोग आ रहे हैं। अभी वो सपने में ही होता है कि देखता है कि ये उसकी तरफ है और अभी जो ये हमारा बनी जिसको बीच में रखा था ये उसके ऊपर लद जाता है और जैसे ही उस पर लदता है पीछे से देखते हैं कि रूरू भी पीछे पीछे से आ रहा है और उसके पीछे बिग हेड भी आ रहा है। सब एक दूसरे पे लदे हुए हैं और सबके मुंह से एक लाइन से लार भी गिर रही है। और ये जो है फिर कैसे रूरू के साथ और बिग हेड के साथ पूरे बिस्तर में घूम घूम के सो रहा है। और CEO अपने मन में सोचता है कि ऐसा लगता है कि आज रात तो मैं सो सकूँगा करके। तभी CEO के मन में फिर से कुछ विचार आते हैं और इस बार CEO अपनी आंखें खोलता है और बोलता है कि कुछ तो ठीक लग नहीं रहा है करके और ऐसा लग रहा है कि कुछ तो मिसिंग है करके। और वो देखता है कि ये जो है वो बनी के ऊपर लटक लटक के सो रहा है और रूरू भी बनी के ऊपर लटका हुआ है। तो क्या होता है, जो हमारा CEO है वो पीछे से तीनों को तीनों को अपने अंदर खींच लेता है और ये को अपने गले से लगा लेता है। और जब वो ये को गले से लगाता है तो उसको बहुत सुकून मिलता है और वो अपने मन में सोचता है कि अब मुझे ठीक लग रहा है करके। और बोलता है कि कि I guess जो मेरा बॉडी है वो इन लोगों के साथ सोने का यूज टू हो गया है और अब मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ। तो इन दी एंड वो ये को अपनी बाहों में लेके भर के सो जाता है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं हॉस्पिटल और चैंग एंड टैंग को। तो चैंग बोलता है कि तुम मुझे क्यों ब्लेम दे रहे हो, तुम्ही को हॉस्पिटल से बाहर नहीं जाना था। अब ये दोनों गाड़ी में बैठ चुके होते हैं और हमारा चैंग बोलता है एटलीस्ट मैं तुम्हारे तुम्हारे से ज़्यादा रीज़नेबल हूँ करके। और मैं तुम्हारा ठीक ठाक केयर भी ले रहा हूँ करके। और मैं जो हूँ इतने समय तक किसी का भी वेट मैंने किया नहीं है। और मेरा अपना भी एक फैमिली है और मैं यहाँ हॉस्पिटल में एवरी सिंगल डे आ रहा हूँ तुम्हें मिलने के लिए। तो यदि तुम घर जाओगे तो मैं भी घर जा पाऊँगा और अपने डॉगी को वॉक पे ले जा पाऊँगा करके। और बताता है कि लेकिन तुम घर नहीं जा रहे हो तो मुझे काफ़ी लंबे समय से हॉस्पिटल में ही रहना पड़ रहा है। और मैंने बहुत ही बेस्ट किया और तुम्हें तो इसमें खुश होना चाहिए करके। और तुम अभी भी अनसेटिस्फाइड हो। तो टैंग बोलता है, नहीं, मैं अनसेटिस्फाइड नहीं हूँ, बस मैं जस्ट तो चैंग बोलता है हाँ क्या? तो टैंग बोलता है, जस्ट मेरा अपार्टमेंट जो है बहुत ही डर्टी है। अब वो ये तो नहीं सोच के बोल सकता कि मैं तुमको प्यार करता हूँ तो जाने नहीं दूँगा। तो वो ऐसे बहाना बनाता बोलता है कि मेरा अपार्टमेंट जो है वो डर्टी है, इसलिए मैं अपने अपार्टमेंट नहीं जाना चाहता हूँ करके। और बोलता है कि वहाँ पर कोई नहीं रहता है तो वो बहुत ही ज़्यादा ग्रॉस है और बहुत डस्ट भी हो गया होगा और मुझे डस्ट से एलर्जिक है तो मुझे क्या है तुम हॉस्पिटल में ही वापस ले चलो। तो चैंग बोलता है तो मैं तुम्हें होटल ले चलता हूँ। ऐसे तुम थोड़ी ना क्या कहते हैं ऐसे कर सकते हो करके। तो टैंग बोलता है कि हाँ लेकिन वहाँ मैं रहूँगा तो कोई और आके मेरा प्लेस को ठीक करेगा और होटल जो होते हैं वो भी डर्टी होते हैं। तुम्हें कुछ आइडिया भी है कि कितने सारे लोग होटल्स के बिस्तर में आके सोते हैं करके। और हाउस कीपर्स जो होते हैं वो अधिकतर बेडशीट को बदलना भी भूल जाते हैं और मैं बहुत ही एलर्जिक हूँ डस्ट और माइट से, तो मैं फिर से हॉस्पिटल में ही आ जाऊँगा। तो चैंग बोलता है तो फिर तुम कहाँ रहना चाहते हो करके। तो हमारा टैंग जो है शर्माता है और बोलता है मैं तुम्हारे घर पे रहना चाहता हूँ।
हम दिखाते हैं कि गाड़ियाँ ट्रैफिक में चल रही होती है और बहुत ज़ोर से ब्रेक लगता है, मतलब हमारा चैंग जो है गाड़ी का ब्रेक लगाता है और दोनों के दोनों आगे आ जाते हैं। गाड़ी भी थोड़ा डिसबैलेंस हो जाती है।
तभी हमारा जो टैंग है बोलता है कि you idiot, ये किस तरह का ड्राइविंग स्किल्स है तुम्हारा, और तुम्हें ग्रीन लाइट भी दिखाई नहीं देती, जल्दी करो जल्दी करो, हमारी कार को आगे मूव करते रहने दो। और तभी ये पूछता है कि तुम्हारे साथ क्या प्रॉब्लम है करके। और ये पूछता है कि हमारा चैंग पूछता है कि अभी भी तुमने क्या कहा, तो टैंग बोलता है मैं इंग्लिश ही बोल रहा हूँ, क्या तुम्हें समझ में नहीं आता है? तो चैंग बोलता है कि फिर से कहो तुम्हें कहाँ रहना है। तो टैंग बोलता है ये अब कोई मैटर नहीं करता कि मैं कहाँ रहा हूँ, तुम बस ड्राइव करते रहो।
और नहीं तो जो है हम एक हेडलाइंस बनाएंगे न्यूज़ में और कि हमने ट्रैफिक को रोक रखा है करके, क्विक क्विक करके तुम फास्ट ड्राइव करो। तो चैंग बोलता है कि मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूँ, तुम मेरे बिहाफ में कोई मेरे लिए डिसीजन मत लो और तुम जो घर वापस जा रहे हो और तुम ऐसा एक्सपेक्ट मत करो कि मैं तुमको वहाँ पर ड्रॉप करने के बाद कभी देखूँगा करके। और मुझे क्या है, तुम फॉलो करना बंद करो, मैं कोई तुम्हारा बेबी सीटर नहीं हूँ। तो हमारा टैंग बोलता है कि मुझे भी पता है कि तुम मेरे बेबी सीटर नहीं हो, क्योंकि बेबी सीटर तुम्हारा ऐसा टेम्पर कभी नहीं झेलेगा। और मैंने कभी भी तुम्हें ये नहीं कहा कि तुम मुझे लुक आफ्टर करो करके। मैं बस एक ऐसी प्लेस चाहता हूँ जहाँ पर मैं थोड़े समय तक रह सकूँ और तुम कितने कंजूस हो करके। तभी चैंग बोलता है लेकिन तुम एलर्जिक हो माइट से, डस्ट से और बहुत सारी दूसरी चीज़ों से, और मेरे यहाँ तो कुत्ते भी है, क्या पता तुम कुत्तों के बालों से भी एलर्जिक हो करके। और क्या और फिर तुम्हें एलर्जी से ट्रिगर हो जाए और फिर मुझे तुम्हारा ध्यान रखना पड़ेगा करके। और ये तो तुम्हारी मदर की वजह से मैं तुम्हारा ध्यान रख रहा हूँ और नहीं तो मैं तुम्हारा कोई ध्यान वान रखने नहीं वाला था। और मैंने क्योंकि उनसे प्रॉमिस किया है तो मैं कभी भी अपने प्रॉमिस से पीछे नहीं मुड़ता हूँ करके। तो मैं तुम्हारा ध्यान तभी तक रखूँगा जब तक तुम हॉस्पिटल से डिस्चार्ज नहीं हो जाते। तो अब तुम डिस्चार्ज हो गए तो अपना एड्रेस मुझे दो और मैं तुम्हें घर पे छोड़ देता हूँ और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता। तो टैंग बोलता है कि यदि यदि मैं डॉग के हेयर से एलर्जिक नहीं हूँ तो क्या होगा, और जब तक हम ट्राई नहीं करेंगे हमें पता कैसे चलेगा। और तभी चैंग बोलता है तुम इतने ज़िद्दी क्यों हो, ये कोई पॉइंट थोड़ी ना है। तो टैंग बोलता है हम इतने दिनों से साथ में घूम फिर रहे हैं तो अब हम फ्रेंड्स हुए ना, तो फ्रेंड्स तो एक दूसरे के साथ मदद करते ही हैं। और बोलता है कि मुझे सिर्फ एक प्लेस ही चाहिए जहाँ पर मैं रहूँ, मैं तुम्हें कोई ट्रबल नहीं करूँगा, मैं वाकई में फ़ाइन हूँ। और क्या कहते हैं, मैं वो सब करूँगा जो तुम बोलोगे और बस तुम मुझे वहाँ अपने साथ रहने दो, मैं तुम्हें घर के हाउस के सब काम वाम में भी मदद करूँगा। और, और तभी चैंग सोचता है कि तुम घर के काम इस तरीके से करोगे, तो टैंग बोलता है हाँ हाँ मैं करूँगा श्योर। अब क्या होता है, ये लोग घर पहुँचते हैं और दरवाज़ा खोलते हैं तो हमारा चैंग बोलता है कि तुम थोड़ा सा पीछे रहो और मेरे पीछे पीछे आना। और बोलता है कि मैं दरवाज़ा खोल रहा हूँ और तुम एकदम एकदम क्लिक केयरफुल रहना क्योंकि मेरे जो दोनों डॉग हैं वो बहुत ही गुस्से वाले हैं। और तभी हमारा जो टैंग है वो सोचता है कि ये क्या बहुत डेंजरस वाले डॉग हैं क्या, क्या मैं उन्हें हैंडल नहीं कर पाऊँगा क्या, आ, और क्या मैं चैन के साथ रह नहीं पाऊँगा क्या। अब क्या होता है, दरवाज़ा खुलता है, वहाँ से बहुत बड़े बड़े दांत दिखाई देते हैं कुत्ते के और अरु अरु करके आवाज़ भी आ रही होती है। और चैंग अपने दोनों डॉग्स को बुलाता है।
अब जब ये डॉग्स को दिखाते हैं तो ये डॉग्स एकदम छोटी सी टाइनी से होते हैं, ना कि बड़े होते हैं और ना ही बहुत डेंजरस होते हैं। अब क्या होता है, चैंग और टैंग इन दोनों डॉग्स को देखते हैं और डॉग ना किसी किसी तरह पे टैंग के पैर के नीचे आ जाते हैं और तभी टैंग बोलता है चलो घर के अंदर चलते हैं। तो चैंग बोलता है ठीक है। अब वो अपने दोनों कुत्तों को बुलाता है अंदर और अब दोनों कुत्ते और टैंग जो है सोफे पे बैठे हैं और हमारा जो टैंग है वो लॉलीपॉप खा रहा है। और तभी चैंग आता है और बोलता है आर you sure कि तुम ठीक हो, तुम्हें कोई ईचिंग वीचिंग नहीं हो रही है करके। तो टैंग बोलता है नहीं मैं ठीक हूँ, तुम्हारी प्लेस बहुत ही क्लीन है और बहुत ही अच्छी है और यहाँ पर तो मेरा फेवरेट भी डेकोरेशन है, बहुत अच्छा प्लेस है। तो चैंग बोलता है ठीक है फिर ऑल राइट, यदि तुम्हें कहीं कुछ वियर्ड फील हो तो मुझे बताना। और ये जो मेरे दोनों कुत्ते हैं वो बहुत थोड़ा शाय हैं स्ट्रेंजर्स के साथ, तो इन्हें थोड़े दिन रखे लगेंगे तुम्हारे साथ घुल मिलने में। तो टैंग थोड़ा हंसता है बोलता है रियली, क्या वाकई में ये लोग शाय हैं, मैंने तो ये नोटिस ही नहीं किया। और तो फिर वो पूछता है कि इन दोनों में से टैज़वांग कौन है, मैं उसको पेट करना चाहता हूँ। और तभी चैंग इंट्रोड्यूस कराता है कि ये जो ब्राउन वाला है उसका नाम एक्सियाजियन है। और बोलता है कि तो टैंग जो है बोलता है ठीक है ये एक्सियाजियन है। और तभी चैंग बोलता है अरे तुम उसको देखो। अब क्या होता है टैंग जो है एक्स जैन को पकड़ लेता है हवा में, बोलता है ये बहुत ही वेल बिहेव है, मेरी ग्रैंड मदर के डॉग से तो काफ़ी अच्छा है करके। और हमारे पास एक डॉग था जिसका नाम हुआ था, हुआ जो था बहुत ही एडोरेबल टिबेटियन मैस्टिफ था। देखिए कितना सुंदर कुत्ता है और वाकई में ये रियल में भी बहुत सुंदर होते हैं। अब क्या होता है ये बताता है कि हुआ जो है अब हेवन चली गई है, लेकिन उसके ग्रैंड किड्स जो हैं वो अभी भी अलाइव हैं और हमारे साथ रहते हैं। तो एक दिन मैं तुम्हें उनसे मिलवाऊँगा, तुम जिससे कि तुम लोगों का उस उनके साथ अच्छा ग्रेट बॉन्डिंग हो जाए करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि सवेरा हो रहा है और हमारा CEO जो है ब्लैंकेट के साथ ओढ़ के अभी भी सो रहा है और हमारे रूरू बिग हेड और ये देखते हैं और बिग हेड अपने हाथों से फैंग फैंग को पेट करता है और उठाता है और बोलता है मॉर्निंग, सबके सब उसको मॉर्निंग कहते हैं। और तभी वो लोग दिखाते हैं कि तुमने लाइन को क्रॉस किया तो तुम हमारी तरफ आ गए थे करके। तीनों के तीनों उसको पॉइंट आउट करते हैं। तो CEO जो है वो सॉरी बोलता है कि लास्ट नाइट, तो ये बोलता है तुम्हें एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, हम कोई एक्सप्लेनेशन नहीं लेंगे। बच्चे फैंग फैंग बोलते हैं। और तभी CEO बोलता है कि लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि, और तभी ये बोलता है कि नहीं तुम्हें अब कुछ सोचने की नहीं ज़रूरत है, और तभी CEO दुखी हो जाता है, बोलता है कि तुम लोग सच में मुझे दूसरा चांस नहीं दोगे क्या? तभी ये लोग एक बेल निकालते हैं, उसको दिखाते हैं और बोलते हैं कॉन्ग्रेट्स, तुम जो हो हमारे साथ सो सकते हो, हम लोग सब साथ में सोएंगे क्योंकि तुम ठीक से कल रात को सोए हो करके। और तुमने क्या नोटिस नहीं किया? तो CEO सोचता है क्या नोटिस करना था भाई। तो ये और बच्चे उसके गाल को हाथ लगाते हुए बोलते देखो तुम्हारे डार्क सर्कल्स तो जो हैं वो चले गए। तो रूरू बोलता है हाँ आज सब चला गया, तुम्हारा फेस भी ग्लो कर रहा है और बिग हेड फैंग फैंग करता है। तो तुम जो हो बहुत लेट भी उठे हो आज, तो इससे पता चलता है कि तुम कितने डिटरमिन हो अपनी स्लीप पे एफर्ट्स डालने के लिए। तो तुमने टेस्ट पास किया है और मैं डिक्लेयर करता हूँ कि तुम जो है टेस्ट पास हो गए। और सबके सब खुश हो रहे होते हैं कि टेस्ट पास हो गया, टेस्ट पास हो गया। और CEO सोचता है कि भाई ये सब क्या चल रहा है, और अपने मन में सोचता है कि ठीक है, जब तक हमें सेपरेटली नहीं सोना पड़ेगा तब तक ये सब ठीक है करके।
दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा CEO कैसे रूरू को स्विमिंग करना सिखा रहा है। वो बोलता है कि तुम सही कर रहे हो, बस अपने लेग्स को आगे पीछे चलाओ, और बोलता है good job Ruru, keep it up करके। अब जो रूरू है स्विमिंग करना सीख जाता है। अब दूसरी तरफ हमारा बिग हेड लेटा होता है और ये के साथ लेटा होता है। तभी ये बोलता है कि मोमो ने मुझे किसी चीज़ के लिए बुलाया है तो मैं थोड़ी देर में वापस आता हूँ। और तो CEO बोलता है ठीक है, जब तुम वापस आओगे तो रूलू रूरू एकदम परफेक्ट स्विमिंग करने लगेगा करके। अब क्या होता है कि रूरू अपने एफर्ट्स को डबल कर देता है स्विमिंग सीखने के, और ये उनको मोटिवेट करके जाता है कि तुम लोग ये कर सकते हो करके। अब दूसरी जगह दिखाते हैं ए और यू की स्टोरी, जहाँ पर ब्रेकफास्ट तैयार हो गया है और ए जो है वो अभी हमारा फ़ोन पे गेम्स खेल रहा है। तो यू बोलता है कि डिनर जो है रेडी हो गया है, और तो ये बोलता है ओके मैं ये राउंड फिनिश कर लेता हूँ फिर आता हूँ करके। और तभी क्या होता है, यू आता है और ए को अपने गोद में उठा लेता है। और तभी ए बोलता है कि अरे तुम क्या कर रहे हो, मुझे नीचे उतारो। तो यू बोलता है कि तुमने अपने फैंस को आज रात के लिए लाइव स्ट्रीम जो होगा उसके लिए प्रॉमिस किया था, यदि तुम खाओगे नहीं तो तुम्हें बीच में भूख लगेगी और फिर मुझे भूख लगेगा, <clears throat> बुरा लगेगा करके।
तो ये बोलता है ठीक है फ़ाइन फ़ाइन मैं खाता हूँ, जस्ट इस तरह की चीज़ी लाइन बोलना बंद करो करके। अब ये जो है उसको ब्लश हो रहा होता है और वो देखता है कि एक छोटा सा पहाड़ बना हुआ है खाने का उसके सामने और वो उस छोटे से बाउल को लेके सोचता है कि ये सारे फूड्स जो हैं उसके फेवरेट हैं करके। और उसके बाद दिखाते हैं कि ए जो है ए मतलब ए बोलता है अपने मन में कि यू जो है इसी टाइप के ट्रिक्स हमेशा यूज़ करता है, लेकिन इस बार मैं उसके स्ट्रिप में ट्रिक में आने नहीं वाला हूँ। तो ये बोलता है कि अपना जो खाना है उसे धीरे धीरे खाओ और ज़्यादा फास्ट खाने की ज़रूरत नहीं है और ठीक से चबाना करके। और वो पूछता है क्या कि तुम्हें कुछ सूप भी चाहिए क्या, लेकिन ये तो बस अपने छोटे से खाने के पहाड़ में बिज़ी होता है। और तभी ये बोलता है कि ये बहुत टेस्टी है, बहुत टेस्टी है, बस एक बाइट और लूँगा, बस एक बाइट और लूँगा। और उसके बाद खाना खाते हुए बोलता रहता है कि मैं चाहे कितना भी खा लूँ लेकिन मैं गिव इन नहीं करूँगा, मतलब आ, उसके प्यार में नहीं पड़ेगा करके। और ये देख के हमारा यू जो है मुस्कुराता है। अब दूसरी तरफ देखते हैं कि रूरू स्विमिंग काफ़ी कुछ सीख चुका है और वो पानी में फ्लोट कर रहा है और बहुत हैप्पी भी है और अब वो आगे भी बढ़ रहा है बुलबुल बुलबुल करके बुलबुले निकाल के। और जो अब CEO है हमारा वो जो है अब बिग हेड को स्विमिंग करना सिखा रहा है और बोलता है कि यदि तुम अभी से सीखोगे तो तुम भी रूरू की तरह फिर जल्दी सीख जाओगे स्विमिंग करना। और बिग हेड को सिखाता है कि राइट फुट और लेफ्ट फुट आगे पीछे कैसे करना है, move move this move that करके सिखाता है। और बोलता है अपने नीज को भी स्ट्रेट रखो। और फिर बोलता है ग्रेट जॉब, और मुझे तो तुम्हें पकड़ना भी नहीं पड़ा, तुम अपने आप खुद ही स्विम कर सकते हो। तो बिग हेड जो है बहुत खुश हो रहा होता है। और मिस जिंग टैंग भी बोलती है कम ऑन बिग हेड, और you too Ruru is so amazing, Ruru अब स्विम कर सकता है, रूरू और लर्न it, और रूरू ने तो ये के आने से पहले ही सीख लिया है और रूरू ने सब कुछ लर्न कर लिया है। रूरू ऐसे सब चिल्ला रहा होता है और जब ये आएगा तो बोलेगा कि रूरू ने गुड जॉब किया है और अब रूरू जो है सी मॉन्स्टर के साथ फाइट कर सकता है, वो भी यी के साथ अंडर वाटर। और ये जो है वॉरियर के जैसा फाइट करेगा। रूरू ने बहुत अच्छे से स्विमिंग की है करके दिखाते हैं। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा जो चैंग है वो घर में बैठा हुआ है और कंप्यूटर या टीवी पे कुछ कर रहा है और उसके जो डॉगी हैं वो गुर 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 कर रहे हैं। अच्छा, तो चैंग बेसिकली गेम्स खेल रहा है और तभी वो पूछता है क्या तुम वापस आ गए, तो टैंग बोलता है हाँ मैं वापस आ गया, मैं तुम्हारे लिए लेट नाइट स्नैक्स भी लेके आ, आया हूँ करके। तो चैंग बहुत खुश होता है, बोलता है परफेक्ट टाइमिंग, मुझे हल्की सी भूख भी लग रही थी करके। और वो ना
पार्सल खोलता है और खाने बैठता है और फ़ोन में भी कुछ देख रहा होता है। और जो दोनों डॉगीज़ होते हैं वो आराम से लेट जाते हैं क्योंकि जो हमारा टैंग है वो डॉगीज़ को बेले पे रब करता है। चैंग पूछता है कि तुम कुछ नहीं खाओगे क्या? तो टैंग बताता है कि नहीं, मुझे अपना फिगर जो है मेंटेन करना है, आने वाले शूट में मुझे सेमी क्लोथ पहनने हैं तो मुझे, मैं खा नहीं सकता। तो चैंग बोलता है ओके। और तभी टैंग पूछता है कि तुमने सारे घर को साफ़ किया है और कितना क्लीन और क्लीन है, फ्लोर भी बहुत शाइनी है करके। तो चैन बोलता है हाँ, आज दोपहर में कुछ करने के लिए नहीं था तो मुझे लगा कि मैं सारा घर साफ़ कर दूँ, तो मैंने ये सारी प्लेस को साफ़ कर दिया है। और वैसे भी क्या तुम एलर्जिक नहीं हो क्या डस्ट से? तो मुझे ऐसा लगा कि साफ़ कर दूँगा और ऐसा करने से मेरा थोड़ा एक्सरसाइज भी हो जाएगा, इसलिए मैंने कर दिया। अब हमारा जो टैंग है उस वो बहुत ब्लश करने लगता है और उसकी साँसें भी थोड़ा गहरी होने लगती है और उसका पूरा फेस जो है वो रेड हो जाता है। तो वो बोलता है thank you करके। अब हमारा जो रूरू है और बिगर दोनों ने स्विमिंग सीख ली है और वो अभी भी बिना पानी के भी स्विमिंग कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं कैसे उनके हाथ पैर चल रहे हैं करके। और तो रूरू बताता है कि ये देखो कैसा था ये करके, और फिर बोलता है वो वो, और ये बोलता है कि ऑसम, तुमने जो बहुत अच्छा काम किया है, तुम्हारे मूव्स जो थे स्विमिंग के वो भी बहुत परफेक्ट थे और तुम लोग सब मेरे से बेटर स्विम करते हो, मैं तो सिर्फ एक टाइप का ही स्विम कर सकता हूँ करके। और तभी रूरू उनको दूसरे स्विम भी दिखाता है करके और बताता है कि मैं तो डॉगी पैडल वाला अभी स्विमिंग कर सकता हूँ करके। तो CEO बताता है कि ये वाला मैं, मैंने नहीं सिखाया है, ये, ये खुद ही सीख गए हैं करके। तो ये जो है एकदम से CEO को ग्रैब कर लेता है अपनी बाहों में और बोलता है कि जिन याओ तुम कितने अच्छे हो सिखाने में करके, और ऐसे करके उसको एकदम कस के अपने गले लगा लेता है और बोलता है तुम्हें भी मुझे सिखाना पड़ेगा, मुझे भी स्विमिंग सीखनी है और फ्री स्टाइल भी सीखना है। और बहुत खुश हो रहा होता है और बच्चे भी खेल रहे होते हैं। और तो CEO बोलता है कि ऑफ कोर्स मैं तुम्हें सिखाऊंगा, और ये मुझे याद दिलाता है कि मैंने कैसे वीडियो बनाया था आज आफ्टरनून में, कि देखो मैंने कैसे रूरू को सिखा रहा था करके, और मैं कैसे ब्रेक डाउन किए मूव्स को और उनको कैसे पूल में ले जाके उनको वो सिखाया करके। तो ही अभी भी जिन याओ के ऊपर होता है और बोलता है टीच मी टीच मी करके। और जिन याओ बोलता है ठीक है हम स्टार्ट करते हैं लेग्स और फ्री स्टाइल से। और तो।
उसके बाद क्या होता है कि रूरू भी देख रहा होता है कि ये लोग वीडियो में क्या देख रहे हैं। और जुनियाओ बोलता है कि तुमको देखना चाहिए कि रूरू के जो लेग्स हैं वो स्ट्रेट है यहाँ पर और वो एक ही जगह पे कैसे किक कर रहा है और उसके नीज और वेस्ट भी कैसे करके। और फिर उसने बताया ऐसे ऐसे करने से जो है फिर तुम स्विमिंग कर सकते हो। तो रूरू भी बहुत एक्साइटेड होता है, बोलता है यस यस मैं तुम्हें बताता हूँ करके। और मुझे देखो टर्न योर बॉडी और ऐसे अपने आप को रोटेट करो और मेक श्योर करो कि तुम्हारा जो टॉर्सो है वो थोड़ा सा वर्टिकल में हो और तुम फिर उसके बाद अपने लेग्स को चलाना चालू करते सकते हो। अब जब हमारा CEO है बेचारा नीचे होता है और उसके ऊपर ही होता है और बच्चे जो हैं इन दोनों के पैरों पे लटके होते हैं। और तभी वो बोलते हैं कि ठीक है मैं समझ गया और हमें जो है हमारा पावर जो है इसी तरह बढ़ाते रहना चाहिए और हमें अपने लेग्स का भी स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहिए। रूरू बोलता है कि बिग हेड भी कुछ बोलने की कोशिश करता है और तभी CEO बोलता है कि और जो तुम्हारे आर्म्स हैं और उनको भी तुम्हें मूव करना चाहिए। बस फिर क्या था, ये एकदम खुश हो जाता है, CEO को किस विस दे देता है और रूरू और बिग हेड ही की ऐसी हरकतें देखते रह जाते हैं। अब हमारे ही ने पोस्ट किया होता है कि भाई मैंने जो है फ्री स्टाइल स्विमिंग सीख रहा हूँ करके। और दूसरी तरफ हमारा जो टैंग है वो स्क्रॉल करता है और देखता है कि एक और एक है पिज़्ज़ा फॉर लाइफ और ये हमारे चैंग का स्टेटस होता है जो कि अब पिज़्ज़ा फॉर लाइफ का ब्रांड एम्बेसडर है। उसको भी वो लाइक करता है और ब्लश कर रहा होता है और उसका असिस्टेंट देख के बोलता है कि भाई इसको क्या हो गया, ये आजकल कुछ ज़्यादा ही गुड मूड में दिखाई देता है, क्या इसको किसी चीज़ ने पजस वजस कर लिया है। तो हमारा जो टैंग है बोलता है हाँ मैं वाकई में गुड मूड में हूँ करके।
अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि कार बहुत तेज़ी से चल रही होती है और हमारे टैंग की मैनेजर बोलती है कि फैंस जो है बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग पे हैं और तुम्हारे और टैंग का जो इस तरीके से साथ में तुम दिखाई दे रहे हो ये बहुत अप्रोर पे हो रहा है करके और ऐसे ही चलता रहा तो हम लोग कुछ भी कर नहीं पाएंगे। ओ my God. और ऊपर से मैं तुमसे बैत कर रही हूँ कि अब तुम कुछ और मैस मत कर देना, तुमने सबके पोस्ट को लाइक कर दिया। अभी क्या टैंग ने थोड़ी देर पहले ही के भी पोस्ट को लाइक किया था, चैंग के भी पोस्ट को लाइक किया था, तो वैसे इसने दूसरों के भी पोस्ट को लाइक किया होगा। तो तुमको ऐसे सबके पोस्ट के लाइक नहीं करने चाहिए थे एक रो में। क्या तुम किसी चीज़ से पजेस्ड हो, क्या तुम किसी रॉन्ग ऑफिस में घुस गए हो आज? तो टैंग बोलता है ऐसा कुछ नहीं है। अब दूसरी तरफ देखते हैं कि ये लोग एक शिप और छोटे से जगह पे बैठे हुए हैं। और तभी हमारा CEO आता है, बोलता है भाई थोड़ा सा फ्रूट्स व्रूट्स ले लो। तो ये बोलता है हाँ बहुत गर्म है। और आजकल इतना गर्म क्यों होता जा रहा है, इतना गर्म है कि मैं तो पिघल ही जाऊँगा और रूरू भी पिघल जाएगा, हम लोग सब पिघल जाएंगे करके। और रूरू को फिर CEO अपनी गोदी में लेता है और बिग हेड को भी अपनी गोदी में लेता है और ये को एक तरबूज देता है। और तो CEO बताता है कि तुम्हारा शेड्यूल जो है सेट हो गया है और मैंने उसको रिक्वेस्ट की है कि तुम्हें थोड़ा सा रूटीन चेंज दिया जाए, तो तुम थोड़ा सा कूलर वाटर में ज़रूर तुम्हें अच्छा लगेगा करके। और हम लोग तो ये पूछता है इससे भी ज़्यादा कूल प्लेस कौन सी हो सकती है। यदि मैं ठीक सोच रहा हूँ तो आ, क्या हम अटलांटिक जाएंगे क्या करके। तो रूरू को भी तरबूज के डाइसेस काट के देते हैं। तो CEO बोलता है हाँ हम वहाँ जाएंगे और मुझे ये भी पता है कि तुम्हारे पेरेंट्स वहाँ पर पहले जा चुके हैं, तो उन्होंने भी मुझे इनकरेज किया है कि हम वहाँ पर एक बार चेक इन करें करके। और हमने जो है बहुत सारी चीज़ें अभी अभी ख़त्म कर ली हैं, तो हम क्यों ना वहाँ जाएं। अब दिखाते हैं कि यी के पेरेंट्स कैसे वहाँ गए थे, तो कितना एंजॉय कर रहे थे और यी की मम्मी आगे आगे, यी के पापा पीछे पीछे। और तभी ये बोलता है कि उसके बाद हम जो है ईस्टर आइलैंड में जाएंगे करके। और तो ये बहुत खुश होता है कि वो लोग अंटार्कटिका जा रहे हैं करके, और वहाँ पर वो जाके वेल्स को देखेंगे, पेंगुइन्स को देखेंगे, सील्स को देखेंगे और एक के बाद एक सबके नाम लिए जाते हैं कि वेल्स आएंगी, पेंगुइन्स आएंगे, डक्स आएंगे और जो है बहुत सारे स्टॉप्स होंगे जहाँ पर वो रुकेंगे करके। और हम इस वैकेशन को बहुत ही अच्छे से एंजॉय करेंगे। और तो हमारा जो जो ट्रिप है वो एक तरीके से वर्ल्ड ट्रिप हो जाएगा। तो ये बोलता है कि हम वाकई में जा सकते हैं और क्या इस तरह वहाँ जाना इतने दिनों के लिए सही भी रहेगा क्या? मुझे पता है कि कंपनी ने मेरे फैंस के साथ जो है मीटिंग प्लान की है, मैगज़ीन शूट भी है, वैरायटी शोज़ भी है, तो क्या इन सबसे मिस्टर लिंग और मोमो को कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? तो CEO बताता है कि अभी हम वर्चुअल टूर भी कर सकते हैं और हम कंपनी को बहुत सारे गिफ्ट्स भी दे सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और मैगज़ीन शूट्स वगैरह जो है वो स्पॉट पे ही हम लोग कर लेंगे और फिर वो फेमस भी हो जाएगी। और मुझे याद है कि हमने कैसे दूसरे फ़ोटोग्राफ्स लिए थे, तो ये एकदम से खुश हो जाता है। और और फिर ये बताता है कि वैरायटी शोज़ जो है वो हम स्पॉन्सर कर देंगे क्लाउड वॉक की तरफ से ही, तो हम लोग जो है कहीं पे भी इसको ऑनलाइन भी रिकॉर्ड कर सकते हैं करके। और हमारे किसी फ्रेंड्स को भी ज़रूरत होगी तो हम उनको भी वेकेशन दिलवा सकते हैं। और कि रूरू का किंडरगार्टन शुरू हो रहा है और क्या वो भी छुट्टी ले सकता है क्या? तो ये उससे पूछता है। तो रूरू बड़ा टेंशन में आ जाता है क्योंकि वाकई में यदि किंडरगार्टन शुरू हो गया तो रूरू तो कहीं घूमने नहीं जा पाएगा। तो।
CEO बोलता है ऑफ कोर्स उसके पास एक साल पड़ा है स्कूलिंग कंप्लीट करने के लिए। तो रूरू खुश हो जाता है और अपना तरबूज खाने लगता है। और बोलता है कि जब तक वो स्कूल कंप्लीट नहीं कर लेता है और अभी टाइम है तो जितना हो सके उतना घूम ले, क्योंकि चाइल्डहुड जो है बहुत ही हैप्पी हुड होता है करके। और उसके बाद तो फिर सब चीज़ें कैसी हो जाती है तुम्हें पता है। तो फिर सब लोग पूरा फैमिली खुश हो जाता है कि वो लोग वेकेशन पे जा सकते हैं करके। और दूसरी तरफ हमारा ए जो है वो ये की फ़ोटो देख रहा होता है और सोचता है कि उससे कितनी जलन हो रही है कि वो लोग इस तरीके से कहीं पे भी जा सकते हैं और गेम खेल सकते हैं और मुझे भी जाना है। और तो यू बोलता है कि जब तुम्हारा टूर ख़त्म हो जाएगा तो मैं तुम्हें भी लेके जाऊंगा और मैंने भी एक ट्रिप जो है प्लान करी हुई है। तो ये बहुत खुश हो जाता है और बोलता है कि लेकिन क्या ज़रूरत है तुम्हें मुझे ले जाने की, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ भी तो जा सकता हूँ, मैं यी के साथ जाऊँगा करके। और बोलता है ठीक है ठीक है जल्दी करो तुम जाओ। हाँ, तो यू बोलता है ठीक है तुम्हें जिसके साथ जाना है तुम जाओ, लेकिन यदि तुम्हें कोई ज़रूरत पड़े तो मुझे ज़रूर बुलाना। और तभी ये बोलता है तुम बिल्कुल भी डिस्टर्ब करने के बारे में मुझे सोचो मत, तुम जाओ जाओ करके यू को भगा देता है करके। अब जो हमारा यू ए होता है वो बोलता है मुझे थोड़ा प्यास लग रही है, मैं पानी लेके आता हूँ, और बोलता है फ़ोन पे कि मेरा वेट करो करके। अब वो फ़ोन में देखते देखते आगे जा रहा होता है और बोलता है मैं जल्दी कर लूँगा, और वो आगे जाके टकरा जाता है हमारे यू से, जो कि उसके लिए फ्रूट्स का बाउल लेके आया होता है। और जैसे ही गिरने वाला होता है पीछे की तरफ फ़ोन के साथ, वैसे ही हमारा यू उसकी कमर में हाथ डालता है और उसको गिरने से बचा लेता है। और फिर दोनों एक दूसरे को आंखों आंखों में देखते हैं और दूसरी तरफ CEO और ये ये सीन देखते हैं। और तभी ए बोलता है अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तो यू बोलता है मैं तुम्हारे लिए फ्रूट्स लेके आया हूँ, और तो मैं तो टेबल पे छोड़ने वाला था लेकिन तुम ऐसे टकरा गए करके। अब ए जो है देखता है कि फ़ोन में सब कुछ आ गया है और सब लोग पूछ रहे थे ये कौन है, किस टाइप का असिस्टेंट है और तुम लोग का वॉइस बहुत ही सूदिंग है करके। और तभी हमारा एक देखता है और बोलता है कि बहुत लेट हो रहा है, हम लोग बिस्तर पे सोने जा रहे हैं, तुम लोग भी सो जाना करके, और गुड नाइट बोल देता है।
अब दिखाते हैं कि रूरू कितने टशन में बैठा है, लॉलीपॉप अपने हाथ में के, और ये बोलता है रूरू तुम थोड़ा और खाओ, और ये मिड ऑटम और फेस्टिवल आ रखा है, हमारा रीयूनियन होगा और सब कुछ तुम पे डिपेंड करता है, तुम्हें अपना एनर्जी पूरा बचा के रखने की ज़रूरत है। रूरू अपना लॉलीपॉप भी खाता है और बोलता है कि ये सब तो मैं तुरंत चुटकियों में कर लूँगा। और ये बोलता है कि अपने आप को बहुत ज़्यादा पुश हार्ड मत करना रूरू, जितना हो सके उतना ही करना। वहाँ पर बहुत सारे लोग आएंगे और पार्टी भी होगी, तो तुम जितना हो सके अपनी एनर्जी सेव करना। तो CEO बोलता है यस, मेक श्योर कि कि तुमको यदि कुछ भी प्रॉब्लम हो तो तुम हमें बचाओ बताओ करके। और ये सिर्फ एक ही दिन की बात है और रूरू हैंडल कर लेगा, रूरू ऐसा बोलता है। और बिग हेड बोलता है yes you can do it, और या या बोलते हैं। अब क्या होता है, फेस्टिवल आ जाता है और हमारे जो ग्रेट ग्रैंडपा होते हैं वो देखो चांद साफ कर रहे हैं और हमारी दादी जी जो है वो कुछ झोले में भर के इधर उधर घूम रही हैं। अब हमारे ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं वॉच वॉच करो इसको, स्विच स्विच स्विच। और हमारी जो दादी हैं वो करती हैं स्प्लैश स्प्लैश स्प्लैश, इधर उधर सब जगह पे स्प्लैश कर देती है, मतलब सब जगह पे कुछ पानी उड़ा रही है करके। और दूसरी तरफ ये लोग जो है CEO के फादर और CEO के दादा यहाँ पर घर भी सजा रहे होते हैं। और रूरू बहुत डिटर्मिनेंट होता है और वो बहुत सारी चीज़ें बनाता है और बिग हेड के साथ आता है। और यहाँ पर दादा दादी सब लोग हैं और यहाँ पर ये देख रहा होता है कि CEO क्या कर रहा है और बोलता है कि यहाँ पर ये वाला ट्री लगाओगे तो अच्छा लगेगा और इसकी स्मेल जो है बहुत ही अच्छी आ रही है करके। और ये अपने हाथ में बिग हेड को लेता है और CEO रूरू को लेता है, बोलता है कि ये बहुत ही सुंदर है करके। और CEO के मम्मी पापा बोलते हैं हाँ ये बहुत ही सुंदर दिख रहा है, तो और एटमॉस्फेयर जो है वो भी बहुत परफेक्ट है करके। अब रूरू और बिग हेड बनी के क्लोथ्स में होते हैं और सब लोग उन्हें देखते हैं कि कितने क्यूट दिख रहे हैं। और बाकी जितने भी आदमी हैं इनके ड्रीम लैंड में वो भी डिफरेंट टाइप के क्लोथ्स में होते हैं। सी और ई जो है वो सूट में होते हैं और ये जो हमारी दादी और CEO की मम्मी है वो ट्रेडिशनल ड्रेस में होती हैं करके।